हरे Krishna. मैं कृतज्ञ हूँ कि आज आप सबके बीच में आने का मौका मिला है, भले ही डिजिटली क्यों ना हो। कानपुर में कई ऐसे भक्त हैं, प्रेम हरिनाम प्रभु आदि, जो जिन्हें मैं कई सालों से जानता हूँ, और राधेश्याम प्रभु और कई और भक्तों ने बताया है मुझे कि किस तरह से भक्तों का समुदाय बड़े ही आकर्षक और आक्रामक पद्धति से वहाँ पे बढ़ रहा है। और यहाँ पे <clears throat> मैं पिछले कई सालों से पैंडेमिक के पहले भारत से बाहर अधिक ट्रैवलिंग कर रहा था, इसलिए मैं भारत में ज़्यादा जगह पे आ नहीं पाया। तो आई थिंक ये पहली बार आप सबके साथ हूँ मैं, तो कृतज्ञ हूँ कि ये मौका मुझे मिला है आज। और आप सबके जो भगवान भगवान का ऑप्यूलेंस है, भगवान का ऐश्वर्य है, उसके बारे में, खास करके उनका ज्ञान का ऐश्वर्य है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो मैंने एक पावर पॉइंट बनाया है जो इंग्लिश में है, और मैं ये पावर पॉइंट जो है वास्तव में एक व्हाइट बोर्ड के समान यूज करूंगा। मतलब मैं इसमें मैं इसे फुल स्क्रीन शायद कभी-कभी नहीं करूंगा, और ये इसको बीच-बीच में मैं इसमें टाइपिंग भी करूंगा। और हम इस तरह से देखेंगे कि भगवान के ऐश्वर्य कैसे का, का क्या महत्व है, और खास करके इस ऐश्वर्य का क्या, क्या महत्व है। तो मैं तीन विषयों पर चर्चा करूंगा। सबसे पहले कि भगवान के ऐश्वर्य का महत्व क्या है, वाई do opulences matter. फिर दूसरा है कि how do the opulences reflect Krishna's all attractiveness, कि क्या ये ऐश्वर्य के कारण भगवान आकर सर्वाकर्षक है, या कि क्या भगवान सर्वाकर्षक है और मैं ये ऐश्वर्य है। तो वो हम संपर्क देखेंगे। और फिर हम कुछ उदाहरणों से देखेंगे भगवान किस तरह से उनका जो वो संपूर्ण ज्ञानमय है, तो वो ज्ञान का ऐश्वर्य किस तरह से प्रदर्शित करते हैं। और हर एक सेक्शन के बाद मैं थोड़ा सा पॉज लूंगा, अगर किसी को उसी, उसी विभाग के बारे में सवाल है तो हम एक सवाल ले सकते हैं, और समय होगा तो अंत में भी हम सवाल लेंगे। पर बीच में जो अगर सवाल हो गए वो डायरेक्टली अगर हम जो जिस पे विषय पे चर्चा तब तक किया है उस पे अगर सवाल होगा तो हम दे सकते हैं, तभी कुछ स्पष्ट नहीं है तो। तो कि हम भगवान के बारे में जानना चाहते हैं तो भगवान के ऐश्वर्य के बारे में जानने का महत्व क्या है, इसके ये समझने के लिए हमें समझना चाहिए कि भगवान के बारे में दो संकल्पनाएं हो सकती है कि what is the nature of God, he is the best of all beings and he is the basis of all being.
इसमें फर्क क्या है? बेस्ट ऑफ ऑल बीइंग्स मतलब कि अनेक जीव है और उनमें से सर्वश्रेष्ठ जो है भगवान है। ये एक संकल्पना है भगवान की कि अनेक जीव है और उनमें से सर्वश्रेष्ठ भगवान है। जैसे कि अभी टेनिस चैंपियनशिप होगा तो होता है, तो टेनिस में शायद दस हजार प्लेयर्स हो गए, उनका सपना सबका अपना अपना रैंकिंग रैंकिंग है और एक नंबर वन प्लेयर है। तो उस तरह से श्रेणी है और उसमें सर्वश्रेष्ठ भगवान है। और ऐसा भी शास्त्रों में बताया गया है कभी कभी। तो जैसे कि भक्ति रसामृत सिंधु में रूप गोस्वामी बताते हैं कि भगवान के चौसठ सद्गुण है और केवल भगवान में चौसठ सद्गुण है और बाकी सब जीव है वो अलग अलग मात्रा, बाकी सब जीव नहीं, बाकी सब जो भी अस्तित्व में जो है वो अलग अलग मात्रा में वो गुण दिखाते हैं। तो जीवात्मा है उनमें लगभग पचास गुण सर्वाधिक हो सकते हैं जो ब्रह्मा जी में दिखते हैं। शिव जी में पचपन गुण है, विष्णु में साठ गुण है और भगवान श्री Krishna में चौसठ गुण है। तो अभी ये किस तरह से संकल्पना है कि सब जीव एक तरह से एक दर्जे में, श्रेणी में है और भगवान सर्वश्रेष्ठ है। और ये सही संकल्पना है, पर ये पूर्ण नहीं है। This is a correct conception but not a complete conception. क्यों सही पर पूर्ण नहीं है? क्योंकि अगर मैं टेनिस का उदाहरण दिया कि दस हजार प्लेयर है, उनमें से एक नंबर वन है, तो कल कोई और व्यक्ति जो दबे नंबर टू है, नंबर थ्री है, जो वो अच्छा खेलेगा तो वो भी नंबर वन बन सकता है। तो इस संकल्पना में क्या होता है कि भगवान अभी नंबर वन है, सर्वश्रेष्ठ है, पर कोई और नंबर वन बन सकता है। और अधिकांश लोग शायद वो आसुरी प्रवृत्ति के हो या इवन या इवन या आसुरी प्रवृत्ति के ना भी हो, वो कभी कभी भगवान को इस तरह के रूप में सोचते हैं। और खास करके आसुरी प्रवृत्ति के लोग इस तरह सोचते हैं, तो ये सोचते हैं कि हाँ, विष्णु ने तपस्या की है, Krishna ने कुछ किया होगा जिसके कारण वो भगवान बन गए, और अगर मैं उससे ज्यादा कुछ करूंगा तो मैं भी भगवान बन सकता हूं। और हिरण्यकशिपु की यही धारणा थी। हिरण्यकशिपु यही सोच रहा था कि कि विष्णु बड़े शक्तिशाली है, पर हिरण्यकशिपु सोच रहा था कि अगर मैं तपस्या करूंगा और पर्याप्त रूप में तपस्या करूंगा, और वो आत्मज्ञान भी उसने शाम, उसमें शामिल था, तो सोचा था कि मैं अनेक जन्मों तक तपस्या करता रहूंगा क्योंकि आत्मा तो मरती नहीं है, और एक दिन तपोबल से मैं इतना शक्तिशाली हो जाऊंगा कि मैं विष्णु को हरा दूंगा। और इस तरह से जिस विष्णु ने मेरे भाई का वध किया है उसका मैं बदला लूंगा।
तो ये संकल्पना क्या थी कि भगवान सर्वश्रेष्ठ है तो पर मैं उनके जैसे या उनसे भी शक्ति शक्तिशाली बन सकता हूं तपोबल के द्वारा। तो इसीलिए जब हिरण्यकशिपु ने बार बार प्रहलाद का वध करने का प्रयास किया और वो वध जब नहीं कर पाए तो हिरण्यकशिपु क्रोधित, भ्रमित, विस्मित, पीड़ित हो गए थे और गए और बोले, उसने प्रहलाद से पूछा कि तुम्हारे शक्ति का स्रोत क्या है? और जब हम प्रहलाद का जवाब सुनते हैं तो कभी-कभी हमको ऐसे लगता है कि प्रहलाद क्या केवल हिरण्यकशिपु उकसाने के लिए कुछ बोल रहे हैं, कि जैसे इंग्लिश में कहते हैं डोंट बी चीकी। चीकी मतलब क्या कि आप ऐसे बोल रहे हैं उद्दंड के साथ, अहंकार के साथ, दूसरों को खुद को बहुत बुद्धिमान दिखाते हैं और दूसरों को दूसरों को कम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। बट प्रहल चूंकि प्रहलाद ऐसे नहीं कर रहे हैं। प्रहलाद का जवाब देते हैं कि वरम वरियाम, कि तुम्हारा जो वास्तव मेरे शक्ति का स्रोत है वह तुम्हारे भी शक्ति का स्रोत है। सब शक्ति का एक ही स्रोत है मेरा, वह है भगवान। ये कहते हैं कि मेरी शक्ति का स्रोत है वो न केवल तुम्हारी शक्ति का स्रोत है पर वह तुम्हारे शक्ति के स्रोत का भी स्रोत है। तो ये कैसे है, एक तरह से वो उकसाने वाला जवाब, जवाब लगता है। मतलब क्या है, वो कह रहे हैं कि तुम्हारी शक्ति तुम्हारी नहीं है, गर्व मत करो इतना। और हिरण्यकशिपु तो बड़ा अहंकार है, तो क्या वो उकसा रहे हैं? नहीं, उकसा नहीं रहे हैं वो, वो एक सत्य समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि उन, उन श्लोकों में आगे वो बताते हैं कि ये केवल तुम्हारे मन के भ्रम के कारण, because of your uncontrolled and misdirected mind, न केवल आपका मन अनियंत्रित है पर आपका मन गुमराह भी है। अनियंत्रित होना बुरी बात है, पर गुमराह होना उससे भी बड़ी बात है, उससे भी बुरी बात है, और बुरी बात है। तो उसके कारण क्या हो रहा है, तुम विष्णु को अपना प्रतिस्पर्धी, विष्णु को तुम हम अपना शत्रु समझ रहे हो, पर विष्णु किसी के शत्रु नहीं है, वो सबके हित चिंतक है। तो बेसिस ऑफ ऑल बीइंग मतलब क्या कि जैसे अभी वो एक टेनिस प्लेयर है जो नंबर वन पे है, पर ऐसे नहीं है, वही टेनिस प्लेयर, प्लेयर ने बाकी सब प्लेयर्स को सिखाया है और बाकी सब टेनिस प्लेयर्स की खेलने की क्षमता है न केवल इनसे आई है पर उनसे ही आते रहती है। तो मतलब बाकी कोई टेनिस प्लेयर ये टॉप टेनिस प्लेयर के बिना खेल ही नहीं सकता है, ऐसे है वो। तो इसलिए basis of all being, God is not just the best of all beings, भगवान केवल सभी जीवों में सर्वश्रेष्ठ नहीं है, वो क्या है, सभी जीवों के अस्तित्व का कारण है। उनके बिना कोई भी अस्तित्व में नहीं हो सकता है, उनके बिना कोई भी कुछ कार्य नहीं कर सकता है। न तदस्ति विना यत्स्यान मया भूतम चराचरम यच्चापि सर्वभूतानां बीजम तदहम अर्जुन। भगवान कहते हैं दसवें अध्याय के उनचालीसवें श्लोक में Bhagavad-Gita के कि मेरे बिना कोई भी चीज अस्तित्व में नहीं रह सकती है अर्जुन। तो यह हमें समझना जरूरी है। अभी हम तो भगवान के ऐश्वर्य के बारे में चर्चा कर रहे हैं, पर भगवान के ऐश्वर्य को समझने के लिए हमें पहले भगवान क्या है ये समझना जरूरी है। तो भगवान के ये दो अर्थ है, दो है और वास्तव में दोनों है। बेसिस भगवान सभी जीवों के आधार है, सभी जीवों के स्रोत है, भगवान सभी जीवों के, भगवान के बिना कोई जीव नहीं जी सकता है, और भगवान सब जीवों में सर्वश्रेष्ठ भी है। तो दोनों धारणाएं हैं और दोनों महत्वपूर्ण है। तो अभी यह समझ गए, उसके बाद हम ऐश्वर्य क्या है ये समझने का प्रयास करेंगे। तो ऐश्वर्य का मतलब क्या है कि that which attracts and captures our attention, कि जो चीजें हमें आकर्षित करती है और न केवल आकर्षित करती है, हमारा आकर्षण बरकरार रखती है। तो ऐसी बहुत सी चीजें हो सकती है कि मान लीजिए अभी आप सब यहाँ पे बैठे हैं, आप, आप, आप अलग-अलग जगह पे बैठे हैं, कोई मंदिर में है, कोई आपके यूथ सेंटर में होगा, तो अच-, अचानक कोई व्यक्ति आ जाता है और वो बहुत ऊंचा है, सात फुट ऊंचा है मान लीजिए, तो क्या होगा, ये थोड़ा अनोखा है, तुम देखिए कौन है ये व्यक्ति इतना बड़ा। तो क्या कोई भी असाधारण चीज होती है वह आकर्षित करती है लोगों को। तो कोई बहुत ही धनवान व्यक्ति आता है, मान लीजिए कोई आता है, उसने ऐसे कोई आप जानते हैं तो उसने ऐसे जूते का ब्रांड पहना है जो जूते बहुत बहुत महंगे हैं, तो फिर अच्छा ये कौन व्यक्ति है, वो हम ऐश्वर्य देखेंगे तो वो ऐश्वर्य धन का ऐश्वर्य है, उससे आकर्षित हो जाते हैं। तो यहाँ पे ऐश्वर्य का मतलब क्या है कि जो चीजें हमें आकर्षित करती है उनको ऐश्वर्य बताया गया है। और जो हमने दो संकल्पनाएं देखी कि God is the best of all, भगवान सभी जीवों में सर्वश्रेष्ठ है और भगवान सभी जीवों के आधार है। अभी यह जो हम opulences है, भगवान के ऐश्वर्य है, उनके संबंध में बोलना है तो क्या होगा, दो अर्थ हो सकते हैं कि अनेक जीवों में ऐश्वर्य है पर भगवान में सबसे अधिक ऐश्वर्य है। बहुत से लोग इस जीव जगत में बुद्धिमान हो सकते हैं, भगवान सबसे ज्यादा बुद्धिमान है। बहुत से लोग आकर्षक हो सकते हैं, भगवान सबसे ज्यादा आकर्षक है। पर यह, यह केवल एक संकल्पना है। दूसरी संकल्पना यह है, और ये, ये इससे पूर्णता होती है कि न केवल भगवान सबसे अधिक सुंदर है, न केवल भगवान सबसे अधिक बुद्धिमान है, जिसके पास भी जो भी बुद्धि है वो भगवान से आ रही है, जिसके पास जो भी सौंदर्य है वो भगवान से आ रहा है।
तो इसका मतलब क्या है कि भगवान न केवल सबसे अधिक सुंदर है, पर सबके सौंदर्य का भी स्रोत है भगवान। तो ये समझना, तो अभी यह अगर समझेंगे तो इसका परिणाम क्या होगा? अगर हम समझेंगे कि भगवान सब सब ऐश्वर्यपूर्ण है, तो इसका मतलब क्या होगा कि इस जगत में बहुत से आकर्षक चीजें हैं, पर जो भी चीज हमें आकर्षित करती है उसका आकर्षण कहाँ से आ रहा है? भगवान से आ रहा है। तो लोग बहुत सी चीजों से आकर्षित हो सकते हैं। कोई लोग होते हैं वो शक्ति से आकर्षित होते हैं। अभी कुछ समय पहले ही ओलंपिक गेम्स हुए और ओलंपिक गेम्स में कोई भारत ने कुछ मेडल जीत लिए, कोई गोल्ड मेडल जीत लिया किसी फील्ड में। तो जिस एथलीट, जिस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता, उसके बारे में सोशल मीडिया पे और मीडिया में बहुत चर्चा होने लगे, उसके उसके गुणगान होने लगे, उसने कैसे इतना शिक्षा प्राप्त किए, कैसे इतना दक्ष बने वो, क्या क्या उन्होंने संघर्ष किया, उसके बारे में अभी चर्चा हो रही है। कोई भारत में क्रिकेट बड़ा लोकप्रिय है, तो कोई क्रिकेटर अगर बहुत अच्छा खेलता है, अच्छा बॉलिंग करता है, बैटिंग करता है, तो उसके बारे में बहुत से लेख आते हैं, उसके पिक्चर्स आते हैं। तो अभी उन सब लोगों की जो क्षमताएं हैं वह उनकी है, पर वो केवल उनकी नहीं है, वह वास्तव में भगवान का ऐश्वर्य है जो उनके द्वारा जो उनके द्वारा उन प्रकट हो रहा है। कोई किसी भी क्षेत्र में अगर कोई बड़ा ही प्रभावशाली है, लोकप्रिय है, आकर्षक है, तो जो भी चीजें उनको आकर्षक बनाती है वह वास्तव में भगवान से आ रही है। और जब हम ऐसी लोकप्रियता देखते हैं तो एक तरह से हम कह सकते हैं ये तो केवल सब लोग माया में है, ये सब लोग माया में है, ऐसी चीजों से आकर्षित हो रहे हैं। पर वह केवल एक दृष्टिकोण है, सत्य दृष्टिकोण है, पर अगेन वह it's correct but not complete. कि कुछ कुछ लोगों में जब लोग फैंस बनते हैं किसी चीज के, तो इस प्रकार के फैंस बन जाते हैं वो कि वो पूरा ऐसे लगता है सब कुछ भूल गए हैं वो। वो जिस व्यक्ति के प्रति फैन बन गए हैं उसको देखने के लिए, उसको मिलने के लिए, उसकी एक झलक प्राप्त करने के लिए लोग इतने उतावले हो जाते हैं। एक तरह से वो उसके लिए सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज कर देते हैं, सब कुछ भूल जाते हैं। कोई मूवी स्टार है, कोई स्पोर्ट्स स्टार है, कोई म्यूजिशियन है, तो ऐसे लोग जो होते हैं उनके शो में जाने के लिए, उनसे उनका एक ऑटोग्राफ प्राप्त करने के लिए, उनके साथ एक सेल्फी लेने के लिए लोग क्या-क्या नहीं करते हैं। तो ऐसे जो अभी <clears throat> लोग कभी कभी हजारों मिल जाते हैं, हजारों रुपए खर्च करते हैं और उससे क्या होता है, वो कुछ चीजें प्राप्त करना चाहते हैं। तो अभी तो आजकल ऐसे सेल्फी का पॉपुलैरिटी है कि किसी कोई किसे मिलते हैं तो उनके साथ एक सेल्फी ले ले। तो अभी कई ऐसे सुपरस्टार्स है जो उनके सेल्फी के लिए चार्ज करते हैं, और एक सुपरस्टार है वो एक सेल्फी उनके साथ लेने के लिए उनका उसका चार्ज है हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स एक सेल्फी के लिए। Hundred thousand dollars, one dollar is around eighty rupees. तो मतलब हम कहते हैं लव मात्र साधु संग, कि एक मात्र एक, एक क्षण है साधु संग का बहुत महत्वपूर्ण है। तो क्या है, वो लव मात्र सेलिब्रिटी संग चाहिए, तो एक सेलिब्रिटी के साथ फोटो चाहिए। तो हम ये कह सकते हैं ये माया है, ये मोह है, वो एक दृष्टि है देखने का। पर दूसरा दृष्टि है कि, कि इस व्यक्ति में भगवान का आकर्षण का एक बूंद आ रहा है, और ये बूंद अगर किसी व्यक्ति को इतना आकर्षित कर सकता है तो फिर पूरा सागर होगा, वह कितना आकर्षित होगा, वो कितना आकर्षित कर सकता है। अभी हम वो आकर्षण महसूस नहीं कर रहे, ये सत्य है, पर वह जो आकर्षण है वह वास्तव में है। तो एक तरह से भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं कि जब भौतिकवादी लोग भौतिक चीजों से आकर्षित हो जाते हैं, उसके लिए इतनी मेहनत करते हैं, तो वो कहते, वो केवल उसका खंडन नहीं करते भौतिकवादी लोग कितने माया में हैं, वो कहते हैं कि इनके इन वो कितना आकर्षित हो रहे हैं, कितना मेहनत कर रहे हैं, उससे मुझे प्रेरणा मिलती है कि मैं भगवान की ओर सेवा करूं, भगवान की ओर आकर्षित और होने का प्रयास करूं। तो अभी जो है Krishna के अपने अलग-अलग ऐश्वर्य देखे, तो उनमें से एक ऐश्वर्य हम जो आज चर्चा करने वाले हैं, knowledge. तो <clears throat> ये ऐश्वर्य का महत्व क्यों है? क्योंकि ऐश्वर्य के द्वारा हम भगवान का आकर्षण कितना है ये समझ सकते हैं, और इस भौतिक जगत में भी हम इसको देख के समझ सकते हैं। तो एट दिस स्टेज, ये मैं बिफोर वी गो अहेड, किसी का कोई सवाल है जो अब तक मैंने बोला है उसके आधार पर कोई सवाल होगा तो हम ले सकते हैं, नहीं तो फिर ऑफकोर्स हम एंड में सवाल लेंगे। ये चौसठ गुण क्या है वो बड़ा लंबा आ, हो जाएगा, आई थिंक उसके लिए सेपरेट प्रवचन लगेगा। हम सिर्फ एक उदाहरण दे रहे थे कि एक हायरार्की है, एक श्रेणी है। ओके, आप भक्ति रसामृत सिंधु के सेकेंड हाफ में वो पढ़ सकते हैं चौसठ गुण क्या है। यस सत्यराज गोपीनाथ प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा बोलिए, धन्यवाद।
दंडवत प्रणाम प्रभु जी। प्रभु जी मुझे ये पूछना था, जैसे हम लोगों ने पढ़ा है ममे वांसे जीव लोके जीव भूता सनातना, तो जैसे हम जीवात्मा भगवान के अंश हैं, तो भगवान के कौन कौन से गुण हम जीवात्माओं के अंदर आते हैं?
ओके, अच्छा सवाल है। तो अगर हम सब भगवान के अंश है तो भगवान के कौन कौन से गुण हम में हैं, क्योंकि भगवान के अंश है। तो सबसे पहले है भगवान सच्चित आनंद है, तो वह हम में भी है, हम सब भी सच्चित आनंद है। तो अभी ये सच्चित आनंद जो है ये आत्मा का ही, या it is the characteristic of spiritual reality itself. जो आध्यात्मिक सत्य है, आध्यात्मिक तत्व है, उसका ही वह एक डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक है, उसका ये मूलभूत लक्षण है ये। तो, तो वह हम सब में है। और उसके अलावा जो चीजें भगवान में असीमित मात्रा में है वह हम में सीमित मात्रा में है। और वह क्या है? वो ऐसे कहते हैं कि तीन चीजें भगवान के गुण, ऑमनिशियंस, ऑमनीप्रेजेंस एंड ऑमनीपोटेंस। कि भगवान सब जानते हैं, भगवान सब कुछ कर सकते हैं और भगवान सब जगह पे है। तो वह क्योंकि भगवान है उनमें वो असीमित मात्रा में है, हम में सीमित मात्रा में है। तो हम सब जगह पे नहीं है, हम एक जगह पे है। हम सब कुछ नहीं कर सकते हैं, हम कुछ चीजें कर सकते हैं। हम सब कुछ नहीं जान सकते हैं, हम कुछ चीजें जान सकते हैं। हम जैसे भगवान का दूसरी चीज बताते हैं जी ओ डी, उसको कहते हैं जनरेटर, ऑर्गेनाइजर एंड डिस्ट्रॉयर। ये भगवान, और हम जानते हैं कि ब्रह्मा, विष्णु, महेश ये तीन चीजें करते हैं कि वो निर्माण करना, उसका पालन करना और उसका और संहार करना। तो हम सब भी ये कर सकते हैं, पर हम सब सीमित मात्रा में कर सकते हैं। शायद हम कोई कोई हम, आ, कोई हम कोई आर्किटेक्ट है तो कोई घर बना घर बना सकते हैं, हम कोई खिलौना बना सकते हैं, तो हम कुछ चीजों को मैनेज कर सकते हैं और हम कुछ चीजों का विध्वंस भी कर सकते हैं। तो यह जो है भगवान में असीमित मात्रा में है और हम सब में सीमित मात्रा में है। और ये मैं आगे, अब अगले विषय, विषय, अगले विभाग में चर्चा करने वाला हूं कि जब हम भगवान के कोई ऐसे ऑफिशियल एट्रीब्यूट्स है और भगवान के पर्सनल एट्रीब्यूट्स है, कि ऑफिशियल एट्रीब्यूट्स मतलब कि जो भगवान को भगवान का पद है उसके अनुसार भगवान के कुछ गुण है, और भगवान का व्यक्तित्व है उसके अनुसार कुछ गुण है। तो भगवान का जो व्यक्तित्व है वह जो गुण है वो भगवान में है, और शायद हम में होंगे नहीं होंगे क्योंकि हमारा व्यक्तित्व अलग है। तो भगवान में सौंदर्य है, अभी सब, सब लोगों में सौंदर्य होगा जरूरी नहीं है। अभी ये जो व्यक्तित्व को, हमारा जो व्यक्तित्व अभी है वह हमारे पूर्व कर्मों से आता है। तो किसी लोग, कुछ लोगों का अच्छा कर्म है तो उनमें बहुत बुद्धि हो सकती है, कुछ लोग अच्छा कर्म होगा तो उनमें बहुत शक्ति हो सकती है, बहुत आकर्ष, बहुत सौंदर्य हो सकता है। वो अलग-अलग चीजें जो है हमारे कर्म के अनुसार आती है। पर आत्मा में क्या है, जो भगवान के मूलभूत लक्षण है कि सब कुछ कर पाना, सब कुछ ज्ञात होना और सर्वव्यापी होना, उसके सीमित मात्रा में वो हम सब में है। सच्चिदानंद और भगवान के मूलभूत गुण निर्मिति करना, सृष्टि करना और निर्मिति करना, पालन करना और संहार करना, ये सब हम सब में है। ओके, थैंक यू। तो अभी दूसरा सवाल था कि, कि इस जगत में बहुत सी चीजें ऐसे आकर्षित है, आकर्षित करती है, पर वो उनके आकर्षण के द्वारा हम शायद भौतिक जगत में बद्ध हो जाएगी। हाँ जरूर, ये सही है। कैसे है कि everything attractive comes from Krishna, but everything attractive doesn't take us to Krishna. कि सब आकर्षक चीजें जो है भगवान से ही आती है, पर वह सब चीजें हमें भगवान के पास नहीं ले जाती है। तो इसीलिए हमें चयन करना है कि कौन सी आकर्षक चीजें मुझे भगवान की ओर ले जाएगी और कौन सी आकर्षक चीजें मुझे भगवान से दूर ले जाएगी। तो मान लीजिए अभी किसी में गाने की, गाने की क्षमता है, अगर हम अभी बॉलीवुड में कोई संग, कई संगीतकार है और बहुत अच्छे संगीतकार है, अगर केवल संगीत की दृष्टि से देखेंगे तो उनका गाना अच्छा है, पर अगर वह केवल भौतिक विषयों के बारे में गा रहे हैं तो फिर क्या होगा, उनके बारे में सुनने से हम उनकी गाने की क्षमता भगवान से आ रही है, पर उस क्षमता के द्वारा हम भगवान के करीब नहीं जाएंगे, उस क्षमता के द्वारा हम भगवान से दूर जाएंगे। तो इसलिए हमें समझना क्या है कि हमें वो गुणों को देखना है जिन गुणों के, और नॉट गुण, हमें उन जगह पे उन गुण कहाँ गुण आ रहे हैं वो देखना है। We have to look at those manifestations where Krishna's attractiveness is manifested in a way that attracts us to Krishna. अभी जगत में बहुत से बुद्धिमान लोग हो सकते, तर्क वितर्क करने में दक्ष हो सकते, कुछ मायावादी हो सकते, कुछ नास्तिक हो सकते, कुछ भौतिकवादी हो सकते और कुछ भक्त भी हो सकते। तो हमें भगवान का, सब में भगवान के बुद्धि का लक्षण है, भगवान के बुद्धि का एक झलक आ रही है, पर कौन से वो झलक से हम भगवान की ओर आकर्षित हो गए, कौन से किससे दूर हो जाएंगे, यह समझना जरूरी है। आपको यह चित्र दिख रहा है अभी कैसे है कि मान लीजिए भगवान सागर है, तो इस सागर से अभी बूंदे आ रही है, तो भगवान सर्वाकर्षक है और उससे बहुत सी जगह पे बहुत सी बूंदे आ रही है। तो अभी कुछ बूंदे ऐसी है जो हमें भगवान की ओर आकर्षित करेगी। तो ये उदाहरण से देख सकते हैं यहाँ पे कैसे है कि यहाँ पे निसर्ग है, निसर्ग का आकर्षण यह सत्वगुण में है, धन संपत्ति का आकर्षण है यह रजोगुण में है, और जो शराब का आकर्षण है वो तमोगुण में है। तो अभी ये इन सब में भगवान का ही आकर्षण है। पर मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे बीच में हूँ, जो धन संपत्ति है पूरा पावर पॉइंट में दिखा था, यहाँ पे हूँ मान लीजिए, तो अगर क्या है कि अगर हम यहाँ पे है मान लीजिए, धन संपत्ति की ओर आकर्षित हो गए तो हम भगवान से दूर रहेंगे, अगर शराब की ओर आकर्षित हो जाएंगे तो उससे हम भगवान से और दूर चले जाएंगे, पर निसर्ग की ओर आकर्षित हो गए तो हम भगवान के करीब जाएंगे। पर हमें करीब ही नहीं जाना है, वहां से आगे होकर हमें भगवान तक जाना है। तो इसीलिए everything attractive comes from Krishna, but everything attractive doesn't take us to Krishna. सब आकर्षक चीजें भगवान से ही आती है, पर सब आकर्षक चीजें हमें भगवान के पास नहीं ले जाती है। तो जो चीजें हमें भगवान के पास ले जाती है उनका हमें चयन करना है और उसके द्वारा हम आगे बढ़ सकते हैं। तो अभी <clears throat> यह अभी और सवाल हम नहीं ले पाएंगे, पर यहाँ पे एक सवाल है कि हमें भगवान के छह ही ऐश्वर्य क्यों है? कि ऐसे नहीं कि छह ऐश्वर्य है, ये छह प्रधान पर्सनल एट्रीब्यूट्स है। भगवान के गुण अनंत है कि अभी every system of analysis requires some framework कि जब हम छह ही गुण क्यों मतलब छह ऐश्वर्य क्यों बता रहे हैं भगवान के, क्यों छह ऐश्वर्य के बारे में चर्चा क्यों हो रही है? क्योंकि कोई भी हमें विश्लेषण करना है, एनालिसिस करनी है, तो हमें एक फ्रेमवर्क, हमें एक, एक संदर्भ, एक कॉन्टेक्स्ट लेना पड़ता है कि अगर, अगर मुझे भारत को दिखाना है तो अगर मुझे भारत को दिखाना है, भारत का एक मैं नकाशा बना रहा हूं, अगर मैं नकाशा बना रहा हूं, मैप बना रहा हूं, तो उसमें मैं क्या दिखा सकता हूं? शायद भारत की ज्योग्राफी दिखा सकता हूं, भारत की लोक संख्या कितनी है, यहाँ पे कितने लोग हैं, यहाँ पे कितने लोग रहे, वो एक किसी के रंग से दिखा सकता हूँ, कहाँ नदियां है, कहाँ शहर है वो दिखा सकता हूँ, कहाँ कुछ जमीन के अंदर मिनरल्स दिखा सकता हूँ। पर क्या भारत के मैप में मैं लोगों के चरित्र को दिखा सकता हूँ कि नहीं? कि लोगों के चरित्र जो है वह दिखाना है तो मुझे अलग प्रकार का साइकोलॉजिकल एनालिसिस करना पड़ेगा। मैं कार्टोग्राफिक एनालिसिस में दिखा नहीं सकता हूँ, मैं नक्काशी में दिखा सकता हूँ। तो क्या है कि अगर हम सिर्फ कहेंगे कि भगवान के अनंत गुण है तो ठीक है, सत्य है, पर उससे हम विश्लेषण कैसे करेंगे? तो भगवान के अनंत गुणों को एक फ्रेमवर्क में डाला है, एक संदर्भ में डाला है, उसमें क्या है? छह ऐश्वर्य है। अभी क्या हर एक गुण हर तरह से ये छह गुणों में आ सकता है? हम उसको तर्क वितर्क करके ला सकते हैं। कोई शारीरिक रूप से आकर्षित है, आकर्षक है, तो वो हम आकर्षण में डाल सकते हैं। अनेक गुण हो सकते हैं। कोई अभी बहुत अच्छा संगीतकार है तो वो छह ऐश्वर्य में कहाँ डालेंगे हम? उसको सौंदर्य में डाल सकते हैं। वो उसको हमें वो विश्लेषण करके देखना पड़ेगा कि ये कहाँ आएगा। But this is like a broad framework within which various categories, qualities can be fit in. पर विश्लेषण के लिए अगर हम उसको कैटेगराइज नहीं करते हैं, analysis has to be done by categorization and no category is exhaustive in describing reality. कोई भी हम विश्लेषण करने के लिए हम ऐसे कैटेगराइजेशन करते हैं, हम उसका विभाजन करते हैं, तो कोई भी विभाजन पूर्णतया सर्वव्यापी नहीं होता है, पर वह एक टूल है, वह एक हमारे लिए औजार है जिससे कि हम कुछ चीजें समझ सकते हैं। तो अभी हम आगे जाते हैं कि मैं देखा अभी कि अभी हम देख रहे थे कि भगवान के व्यक्ति ऑफिशियल opulences है, ऑफिशियल क्वालिटीज है और व्यक्तिगत क्वालिटीज है। वैसे फर्क क्या है ऑफिशियल और पर्सनल में? किसी की मैं बताता भगवान के तीन गुण हैं, ऑमनिशियंस, ऑमनीपोटेंस एंड ऑमनीप्रेजेंस, कि वो सब जगह पे सर्वव्यापी है, वो सर्वशक्तिशाली है, सब कुछ कर सकते हैं। तो भगवान का जब हम ऐश्वर्य कहते हैं कि वो वो ज्ञान पूर्ण है, तो ये भगवान का ज्ञान पूर्ण ये जो है वह उनके ऑमनिशियंस के साथ हम जोड़ सकते हैं। उसी तरह से हम जो भगवान का ऑमनीपोटेंस है, सर्वशक्तिशाली है, वो उनके हम शक्ति के साथ जोड़ सकते हैं। पर इसमें थोड़ा सा सही है कि क्या उनका भगवान का ऐश्वर्य और भगवान के जो मूलभूत गुण है, क्या वो एक ही है? नहीं। भगवान के मूलभूत जो गुण है वह भगवान के पद का लक्षण दिखाते हैं, और भगवान के जो ऐश्वर्य है वो उनके व्यक्तित्व के बारे में बता रहे हैं। हम अभी फर्क देखेंगे, जैसे कि अभी हम कहेंगे कि कोई राष्ट्रपति है या प्रधानमंत्री है, America में राष्ट्रपति प्रधान होता है, भारत में प्रधानमंत्री प्रधान होते हैं। तो जो भी राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री है, अभी कोई भी भारत का प्रधानमंत्री क्यों ना हो, उनके पास कुछ गुण होते हैं, उन, उनके कुछ नहीं गुण, उनके कुछ लक्षण होते हैं कि जो प्रधानमंत्री है वो भारत की सेना को, सेना का नियंत्रण करता है, वह वह आदेश देंगे तो सेना हो या कोई भी सेना हो, जमीन पे हो, एयरफोर्स हो, मरा नेवी हो, वो सब नियंत्रित हो जाएगी। कोई भी डिपार्टमेंट को बोलेगा ये करो वो करो, चालू हो जाएगा, बंद हो जाएगा। उन वो अभी वो कोई भी प्रधानमंत्री क्यों ना हो, किसी वो उसके पास वह क्षमता होती है। पर उसके अलावा अभी हर एक प्रधानमंत्री का अपना व्यक्तित्व होता है। तो कोई प्रधानमंत्री होते हैं वो शायद शायद और धार्मिक हो गए, आस्तिक हो गए, कोई नास्तिक होगा, कोई बड़ा ही शक्तिशाली होगा, कोई इतना शक्ति, कोई ऊंचा होगा, कोई छोटा होगा, कोई शक्तिशाली होगा, कोई इतना शक्तिशाली नहीं होगा शारीरिक स्तर से। तो अलग अलग चीजें हो सकती है। तो कोई लेखक होगा, कोई बहुत कोई लेखक नहीं होगा, कोई भावुक होगा, कोई बहुत ही स्टोइक होगा। स्टोइक मतलब बड़ा ही भावना न दिखाने वाला होगा। तो कोई बहुत सुशिक्षित होगा, कोई इतना सुशिक्षित नहीं होगा। तो ये सब अलग अलग चीजें हैं। तो ये क्या है, ये व्यक्ति के लक्षण है। तो एक है पद के पद के लक्षण और ये एक व्यक्ति के गुण। तो जब हम 64 opulences या 6 opulences इनके बारे में चर्चा कर रहे हैं, चौसठ गुण या छह ऐश्वर्य, यह ये पद के लक्षण नहीं है, यह व्यक्ति के लक्षण है। तो अभी Krishna में दोनों है, पर ये दोनों में फर्क है थोड़ा। ये क्या है कि भगवान सर्वव्यापी है, सर्वशक्तिशाली है, सर्वज्ञ है, यह क्या है, भगवान के पद का लक्षण है। और भगवान व्यक्ति है, व्यक्ति में उनके कुछ गुण हैं, और वह गुण क्या है, वह ये छह ऐश्वर्य बताए गए हैं। और ये फर्क समझना क्यों जरूरी है कि भगवान जो है अपने षड ऐश्वर्य को क्या करते हैं, उससे वो वो हमेशा दर्शाते नहीं है षड ऐश्वर्य को। अपने भगवान का सर्वोच्च ऐश्वर्य जो है वो प्रेम है। वो एक तरह से, क्योंकि वो सबसे प्रेम करते हैं, वो प्रेम चाहते हैं। Krishna is supremely lovable and supremely loving, कि सब प्रेम उनसे आता है, वो सबसे ज्यादा प्रेम करना चाहते हैं और सबसे ज्यादा प्रेम के।
पात्र है वो, क्योंकि उनमें सबसे अच्छे व्यक्ति है, सबसे सुहृदम सर्वभूतानाम है। Supremely lovable and supremely loving. Sorry, सबसे अधिक वो प्रेम करते हैं और सबसे अधिक प्रेम के पात्र है वो। हम अलग अलग जगह में हम हमें हमसे हमें अलग अलग लोग प्रेम करते होंगे, माता पिता हमें प्रेम करते हैं, हमारे मित्रों में कुछ अच्छा मैत्री हो सकता है, और अलग अलग संबंधों में प्रेम हो सकता है, पर हम हमें सबसे अधिक जो प्रेम करते हैं वो भगवान है। ध्रुव महाराज की माता उनसे कहती है कि मेरे जैसे लाखों माता है तुम्हें इतना प्रेम नहीं कर सकते हैं जितना जितना विष्णु तुम्हें प्रेम करते हैं, इसीलिए तुम उन विष्णु का आश्रय ग्रहण करो। और सुप्रीमली लवेबल मतलब इस जगत में बहुत से ऐसे लोग हो सकते हैं जो बड़े आकर्षक लगते हैं, जिनसे हम संबंध जोड़ना चाहेंगे, जिनसे हम स्नेह का या प्रेम का संबंध जोड़ना चाहेंगे, पर उन सब में से सबसे सबसे आकर्षक जो है वह भगवान है। और भगवान अपने सारे ऐश्वर्य है वो क्या करते हैं, वह अपने ऐश्वर्य प्रेम के आदान प्रदान के लिए इस्तेमाल करते हैं। मतलब हर जगह क्या करते हैं कि भगवान का ये भाव नहीं है कि मैं भगवान हूं और तुम सबको ये याद रखना चाहिए। वो वो अपना अपना भगवत्व या अपने ऐश्वर्य हमेशा दर्शाने में आनंद नहीं लेते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अगर उनके पास कुछ कुछ आ, उन्होंने कुछ किया है, अगर कोई मान लीजिए भारत में आईआईटी में गया है, आईआईटी से उन्होंने डिग्री प्राप्त की है, क्या America में उन्होंने कोई आईवी लीग से डिग्री प्राप्त की है, तो कोई भी उनको मिलता है बार बार उनको याद दिलाते हैं कि मैं आईआईटी में गया था, याद रखो मेरी बुद्धि तुमसे ज्यादा श्रेष्ठ है, मैं आईवी लीग में गया हूँ, मैंने ये किया है, मैंने वो किया है। तो क्या होता है उससे थोड़ा सा बाद में तंग आते हैं, हाँ पता है मुझे, तुम इतना क्यों बार बार दिखा रहे हो। तो कुछ लोग क्या होता है उनके पास कुछ होता है तो हमेशा वही दर्शाने में वो आनंद लेते हैं। पर भगवान ऐसे नहीं है। God doesn't delight in parading his God. मैं भगवान हूं, मैं भगवान हूं, मैं भगवान हूं, हमेशा नहीं बताते रहते। अभी कुछ कुछ समय जरूरत होगा तो जरूर बताएंगे, पर भगवान क्या करते हैं, वो अपने भक्तों से आदान प्रदान में आनंद लेते हैं। और क्योंकि भगवान अपने भक्तों से आदान भक्तों से प्रेम के आदान प्रदान में आनंद लेते हैं, और वो प्रेम के आदान प्रदान में जब भी उनके ऐश्वर्य का कोई उपयोग होगा तो वो ऐश्वर्य इस्तेमाल करते हैं। पर जब वो ऐश्वर्य जरूरी नहीं है तभी वो उसको इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो भगवान में ये क्षमता है कि वो अपने ऐश्वर्यों पे निर्भर नहीं है। यह समझना जरूरी है कि अगर हम देखेंगे गॉड एंड हिज एट्रीब्यूट्स, अगर हम भगवान के गुणों के बारे में चर्चा करें, कोई भी गुण हो, तो God's God doesn't depend on his attributes, his attributes depend on him. तो अभी मान लीजिए कोई, कोई राष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री है, अभी उसको कोई भाषण देना है, पर मान लीजिए उनका टेलीप्रॉम्प्टर निकाल लीजिए, उनका स्पीच निकाल लीजिए और वो कुछ बोलने के लिए काबिल नहीं रहेंगे। तो क्या है कि वो किसी चीजों पे निर्भर है, उसके बाद ही वो कार्य कर रही है। तो वो चीजें अगर मान लीजिए कोई, कोई किसी देश का राष्ट्रपति है और उसका सारा सिक्योरिटी निकाल दो आप, तो एक पल में कोई उसका आक्रमण कर देगा, उसका वध कर देगा और कुछ नहीं कर पाएगा। तो क्या है, एक तरह से उनके, उनके, उनके पास शक्ति है, उनके पास बहुत सी चीजें हैं, पर वो उनकी स्वतंत्रता में उनकी, उनके पास कुछ ज्यादा रहेगा ही नहीं। तो God doesn't depend on his attributes, his attributes depend on him, and he is not stuck with his attributes. मतलब क्या है कि his attributes depend on him, मतलब क्या है कि भगवान ऐसे नहीं है कि अगर मान लीजिए कोई सात फुट ऊंचा व्यक्ति है, तो अभी वो सात फुट ऊंचा है तो कोई कमरे में आ जाएगा, सब लोग उनको देख पाएंगे वो। पर क्या है, अगर वो छिपना चाहते हैं तो अपने सात फुट कद को वो एक चाहे एक फुट या दो फुट नहीं कर सकते, वो सात फुट है, सात फुट ही रहेगी हमेशा। तो पर कैसे है कि God is not stuck with his omniscience, कि मुझे सब कुछ पता है और मैं भी पता कर गया हूं तो मैं उसको भूल नहीं सकता हूं, मुझे ज्ञात है। भगवान उनके ऐश्वर्यों पे निर्भर नहीं है, उनके ऐश्वर्य उनकी सेवा में है। और यह, यह समझना क्यों मुश्किल जरूरी है, क्योंकि भगवान जब लीला करते हैं तो कभी-कभी अपने लीलाओं में वो अपना ऐश्वर्य दर्शाते हैं और कभी-कभी वो अपनी लीलाओं में अपना ऐश्वर्य छिपाते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी इच्छा है कि प्रेम का आदान प्रदान हो, और प्रेम के आदान प्रदान के लिए जो, जो भी जरूरी है वो करते हैं वो। तो ये थोड़ा आपको philosophical या कंसेप्चुअल लगेगा, तो ये उदाहरणों से और स्पष्ट हो जाएगा। अभी हम देखेंगे दो उदाहरण देखें, दो जितना समय है उनके अनुसार दो या तीन लीलाओं की हम चर्चा करेंगे कि जो महाभारत में से वर्णन आता है कि दूसरे और तीसरे पहले दिन में भीष्म ने पूरा विध्वंस कर दिया, फिर बाद में थोड़ा अच्छी तरह से युद्ध होने लग गया, दोनों जो साइड थे वो समान आ रहे थे, पर आठवें नौवें दिन तक ऐसे हो गया था, लग रहा था कि भीष्म को कोई हरा ही नहीं पाएगा। तो आठवें दिन दुर्योधन ने क्या किया, आठवें दिन दुर्योधन ने आ, वो भीष्म के पास गए और उन्होंने कहा कि वास्तव में आप तो इतने शक्तिशाली हो, अगर आप अगर आप इतने शक्तिशाली हो वास्तव में, तो क्यों ऐसे है कि आपने अभी तक कौर पांडव का वध नहीं किया है? क्या आप पक्षपात कर रहे हो? तो इससे बड़े क्रोधित हो गए भीष्म, क्योंकि वो बड़े ही निष्ठा से, भले ही उनका हृदय भगवान के भक्ति में था, पर जो कर्तव्य था बड़े निष्ठा से वो कर, निष्ठा से वो कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि मैं कल पांडवों का वध कर दूंगा। और फिर उन्होंने अपने जीवन भर जो तपस्या की थी, वो भले ही क्षत्रिय थे पर वो ब्रह्मचारी भी थे, तो उन्हें तपस्या का बल, वो एक ध्यान में बैठ गए, पांच उन्होंने तीर लिए और वो तीर अपने सामने रखे, उस पर ध्यान करने लग गए और ध्यान से उन्होंने वो शक्ति क्या कर दी, उन पांच तीरों में डाल दी। और जब पांच तीरों में डाल दी तो फिर उन्होंने कहा ये पांच, वो बाद में अपने ध्यान से बाहर आ गए, क्या है, इन पांच तीरों से कल मैं पांच पांडवों का वध करूंगा। और दुर्योधन बड़े प्रसन्न हो गए। तो उसने सोचा कि कुछ गड़बड़ हो सकती है, तो उसने कहा कि क्या मैं तीर मेरे पास रख सकता हूँ? मैंने सोचा कि ये मेरे पास तो ये अच्छी तरह से सुरक्षित रखूंगा मैं। और जब ये बातचीत हो रही थी तो कोई भी जासूस, कोई भी पहरेदार, कोई भी और मंत्री, कोई भी नहीं था, वो भीष्म और वो केवल बात कर रहे थे। पर उस शाम को क्या हुआ, जब दूसरी ओर वो Krishna और अर्जुन बात करते, तो Krishna ने अर्जुन से कहा कि अभी तुम्हारा आज का सेवा खत्म नहीं हुआ है, तुम जाओ दुर्योधन के पास और उनसे वो पांच तीर मांगो। और जब दुर्योधन के पास गए वो पांच तीर को मांगने को, और क्या हुआ था, बहुत पहले दुर्योधन को गंधर्वों ने दुर्योधन ने गंधर्वों से बिना किसी कारण से युद्ध करना चालू कर दिया था और गंधर्वों ने उनको हरा दिया था। तो अंगरपरण जो था गंधर्वों का राजा था, उसने इस दुर्योधन को गिरफ्तार कर लिया था और तभी अर्जुन ने दुर्योधन को छुड़ाया था। और तभी दुर्योधन ने कहा था कि भविष्य में अगर तुम्हें कुछ चाहिए होगा, कोई वर चाहिए तो मैं तुम्हें दे दूंगा। तो जब दुर्योधन आग दुर्योधन से मिलने अर्जुन गए तो अर्जुन ने उनको वो वर के याद दिलाया। तो ठीक है, क्या चाहिए बताओ, तुम्हें अगर राज्य चाहिए तो मैं अभी दे दूंगा तुम्हें। तो अभी जब ये दुर्योधन कह रहे थे, दुर्योधन जानते थे कि क्षत्रियों का भी कुछ कुछ आ, स्वाभिमान होता है। बोले कि मैं राज्य तुम्हें, राज्य तो मेरा अधिकार है, वो मैं तुमसे दान के रूप में, भीख के रूप में नहीं लूंगा। राज्य जो हमें देना था हमारा अधिकार, वह देने का मौका तुम पहले ही खो चुके हो, पर अभी मुझे कुछ और चाहिए, मुझे वो पांच तीर चाहिए, इससे तुम पांच पांडवों का वध करने लगे। दुर्योधन एकदम शौक हो गए, अच्छा ठीक है। वो उन्होंने अपना जो भावनाएं थे उसको थोड़ा दबाने का प्रयास किया और वो पांच तीर निकाल के दे दिए। और हृदय रो रहा था, चीख रहा था कि अरे ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया। पर जब वो जा रहे, जब ठीक है अर्जुन ने अर्जुन ने जब पांच तीर जा रहे थे, हे अर्जुन मुझे एक बताओ, एक चीज बताओ, सोच रहे थे पूरा कि ये कौन सा जासूस थे, किसने मेरे साथ गद्दारी की, किसने बताया ये।
सोच रहे थे तभी उन्होंने अर्जुन से पूछा, अर्जुन किसने बताया तुमको कि मेरे पास पांच तीर है? तो अर्जुन सिर्फ हंसे और पीछे मुड़ते हुए देखा, Krishna ने बताया। और जब वो चले गए तो दुर्योधन इतना, ये Krishna कैसे पता चल गया इसको, कैसे पता चल गया इसको? इतना क्रोध हो कि Krishna, क्या ये Krishna सचमुच भगवान है? भगवान नहीं है तो कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे क्या हो गया, भगवान ने अपने भक्त अर्जुन को बचाने के लिए अपने सर्वज्ञता, अपना ज्ञान का ऐश्वर्य है उसको प्रदर्शित किया। यह क्या था, नौवें दिन के शाम को, आठवें दिन, आठवें दिन के शाम को था। अभी उसके बाद में क्या हुआ, नौवें दिन युद्ध हुआ तो भीष्म ने कहा कि दुर्योधन इतना मायूस था, पर उसे उसको उद्दंड भी था, तो उसने दुर्योधन ने कहा कि एक्चुअली वो पांच, वो जो पांच तीर थे वो अर्जुन ले गया है, कोई बात नहीं, आप दूसरे पांच तीरों में वापस अपना तपोबल डाल दो और उससे आप उनका वध कर दो। तो भीष्म ने कहा ये इतना आसान नहीं है, मेरे पूरे जीवन की तपस्या उसमें थी। पर वो ने कहा कि मैं एक चीज करूंगा कि मैं आज अर्जुन का वध करूंगा और केवल एक ही तरह से अर्जुन बच सकते हैं कि अगर Krishna शस्त्र उठा ले। और हम जानते हैं कि उस दिन क्या हुआ, Krishna ने चक्र उठा लिया, अपना सुदर्शन चक्र नहीं पर आजू बाजू का एक चक्र था, रथ का चक्र उठा लिया और वो हस्तक्षेप किया और उससे अर्जुन बच गए। और उस शाम को, उस शाम को क्या हुआ, जब अर्जुन जा रहे, जब अर्जुन वो चर्चा कर रहे थे कल के दिन क्या करना है, तो एक तरह से युधिष्ठिर बड़े ही हाँ विस्मित थे कि Krishna ने स्वयं शस्त्र उठा लिया और अर्जुन को बचाया। पर एक दूसरे तरह से युधिष्ठिर चिंतित भी थे कि अगर आज Krishna ने हस्तक्षेप नहीं किया होता तो आज अर्जुन का भी वध हो जाता, हम ये भीष्म पितामह को कैसे रोकेंगे। तो तभी Krishna ने युधिष्ठिर से कहा, हे अर्जुन, हे, हे युधिष्ठिर, अभी समय आ गया है कि तुम भीष्म पितामह के पास जाओ और उनसे पूछो कि उनका वध कैसे किया जाए। तो अभी ये क्या बात हुई भला? तो क्या हुआ था कि जब पहला युद्ध हुआ, पहले दिन युद्ध चालू होने वाला था, उसके पहले युधिष्ठिर, हम जानते हैं कि अर्जुन, अर्जुन ने क्या किया, अर्जुन ने कहा मैं युद्ध नहीं करूंगा, तो उन्होंने युद्ध रोक दिया। तो, तो अभी भगवान ने Bhagavad-Gita बोली। पर उसी प्रकार का कुछ दूसरी बार भी हुआ। अर्जुन तो केवल अपना धनुष्य बाजू को रख गए थे, उसी युधिष्ठिर ने अपने सारे शस्त्र नीचे रख दिए, रथ से भी नीचे आ गए और वो कौरव के पास जाने लग गए। तो कुछ कौरव के सैनिक, सेनापति, कुछ सैनिक और उनके योद्धा हंसने लगे, अरे युधिष्ठिर डर गया हमारी शक्ति को देखकर, और यहाँ पे वह अपनी जान की भीख मांगने के लिए यहाँ पे आ गया है। पर वैसे नहीं था, युधिष्ठिर अपने जो बुजुर्ग थे, अपने वरिष्ठ थे, उनका आशीर्वाद लेने के लिए आए थे। तो भीष्म, द्रोण, कृपा और शाल्व, शाल्य एक्चुअली नॉट शाल्व, शाल्य, इन पांच चौदह, चार, चार, चारों जो वरिष्ठ थे उन सबका आशीर्वाद लिया उन्होंने। और तभी युधिष्ठिर ने उनको पूछा कि आप तो महायोद्धा हो, आप कभी हारे नहीं हो, तो हम आपको कैसे हरा सकते हैं? तो तभी उन्होंने जब भीष्म को पूछा था तो भीष्म ने कहा था कि मेरे मृत्यु का समय अभी आया नहीं है, तो इसीलिए तुम बा, तुम बाद में आओ वापस मेरे पास, तभी मैं तुमको बताऊंगा। और फिर जब उस शाम को युधिष्ठिर वहां पे गए तो भीष्म ने क्या किया, बताया कि जब तक मैं युद्ध कर रहा हूं कोई मुझे हरा नहीं सकता है। अगर मैं किसी पे आक्रमण करूंगा तो वो व्यक्ति मुझे हरा नहीं सकता है। एक ही संभावना है कि कोई मुझ पे आक्रमण करे और मैं उसका प्रतिकार न करूं, तभी मैं हरा सकता हूं। और मेरा व्रत है कि मैं कभी किसी भी जो जिन जिन लोगों की सुरक्षा करनी है ऐसे लोगों पे मैं आकर्षण आक्रमण नहीं करूंगा। और जैसे बताया कि क्षत्रिय जो होते हैं उनको स्त्रियों का रक्षण करना चाहिए। तो कहते हैं कि शिखंडी जो है पूर्वजन्म में अम्बा थे और मैं उसको अभी भी उसी रूप में देखता हूं, इसीलिए अगर शिखंडी मुझ पे आक्रमण करेगा तो मैं उसका प्रतिकार नहीं करूंगा। तो अर्जुन को शिखंडी के साथ रहने दो और शिखंडी के पीछे से मुझ पे आक्रमण करो, तो मैं प्रतिकार नहीं करूंगा और इससे तुम मेरा वध कर सकते हो, तुम मुझे हरा सकते हो। तो अभी यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज ये है कि हमारे प्रवचन से देखें तो क्या है कि ऑप्युलेंस ऑफ knowledge, भगवान ने अपना जो ज्ञान का ऐश्वर्य है वह दिखाया आठवीं रात को। बट नौवीं रात को क्या हुआ, अभी क्या Krishna ये जानते नहीं थे कि इस तरह से हम भीष्म को हरा सकते हैं? पर Krishna ने कहा कि नहीं, तुम युधिष्ठिर तुम भीष्म के पास जाओ और भीष्म को तुम पूछो। तो क्या यहाँ पे भगवान सर्वज्ञ तो नहीं है उनका? अगर सर्वज्ञ तो नहीं है तो क्या वो भगवान कैसे है? तो हमें समझना चाहिए कि यहाँ पे अलग चीज है। मैं जैसे बताया कि भगवान केवल अपना ज्ञान का दर्शन करने में आनंद नहीं लेते, भगवान प्रेम के आदान प्रदान में आनंद लेते हैं। तो अभी जब भगवान अपना ऐश्वर्य दिखाते हैं तो आठ महाभारत के आठ युद्ध के आठवें रात में उन्होंने अपना ज्ञान का ऐश्वर्य दिखाया, किस लिए? जिससे कि वे अर्जुन और पांडवों का संरक्षण कर सके। तो उन्होंने दुर्योधन की जो षड्यंत्र था उससे उनका संरक्षण किया। पर नौवें दिन पे जब उन्होंने अपने ज्ञान का दर्शन नहीं किया, उससे वो क्या दर्शा रहे थे कि भीष्म कितने निस्वार्थ है, भीष्म कितने महान है कि वह उन्होंने स्वयं ही बताया कि मेरा वध कैसे करे। अभी ये कौन बताएगा? हर योद्धा जो युद्ध करता है वो चाहता है कि मैं मैं विजयी हो जाऊं।
अगर मान लीजिए कोई प्रवचनकर्ता प्रवचन दे रहे हैं और उसके बाद में प्रश्नोत्तर है, तो अभी साधारणतः जो प्रवचन करता होते हैं वो चाह वो प्रयास करेंगे हर प्रश्न का उत्तर दे, पर कोई प्र, और कभी कभी क्या होता है कुछ प्रवचन करता ऐसा होता है कि आ, वो लोगों को बोलते तुम ये सवाल पूछो क्योंकि इन सवालों का जवाब मुझे पता है, मैं इन सवालों का जवाब दूंगा, लोगों को लगेगा कि जवाब दे रहा हूँ, पर कोई वो they plan the questions. Planting questions मतलब क्या है, पहले से आप ये सवाल बोल दो और ये सवाल तुम पूछो, मैं इसका जवाब दे दूंगा। तो और फिर ऐसे लगता है कि प्रश्नोत्तर हो रहे हैं, पर सिर्फ जो लोग उनको लोग जानते हैं, जो लोग आसान सवाल पूछने वाले, उनको ही सवाल पूछने का मौका देते हैं। तो दिस इज रिगिंग. पर मान लीजिए कोई प्रवचनकर्ता पहले से बोलता है किसी को कि देखो ये सवाल है, इसका जवाब मुझे पता नहीं है, और ये सवाल तुम पूछोगे तो फिर उससे क्या होगा, मेरा बदनामी हो जाएगी, मेरी बेइज्जती हो जाएगी। तो कोई इस प्रकार का प्लांटिंग करेगा नहीं कि कोई इस प्रकार से पहले से सवाल बताएगा जिसका जवाब पता नहीं है। पर क्या है, भीष्म पितामह इस तरह से करते हैं। क्यों? क्योंकि वह भगवान के भक्त है और वह चाहते हैं कि भगवान का विजय हो। जब संजय यही बात, यही वर्णन कर रहे हैं धृतराष्ट्र को, धृतराष्ट्र जब सुनते हैं, धृतराष्ट्र रोने लग जाता है, कहते हैं कि ये कैसे हमारे पितामह कर्तव्य के कि उनका वध कैसे हो वो बताए। पर यहाँ पे हम क्या दर्शा रहे हैं कि भगवान, अभी भगवान, अगर भगवान में ही, भगवान से ही सब बुद्धि आ रही है, तो भीष्म ने जो बताया कि मेरा वध कैसे कर सकते हैं, वह युक्ति भी भगवान से ही आई है। पर भगवान वो डायरेक्टली नहीं बता रहे हैं, भगवान ने वो पर, परमात्मा के रूप में भीष्म को वो युक्ति दी और वो वो, वो तर्का, तरीका बताया, और भीष्म ने बताया। क्यों? क्योंकि भगवान क्या कर रहे हैं, वो केवल खुद का ऐश्वर्य ज्ञान का दर्शाना नहीं चाहते, वह प्रेम का आदान प्रदान चाहते हैं। और प्रेम के आदान प्रदान के लिए कभी भी अपने ज्ञान का ऐश्वर्य दिखाएंगे और कभी भी अपने ज्ञान के ऐश्वर्य को छिपा देंगे। यह भगवान की महिमा है। अभी एक और लीला हम देख सकते हैं कि ये हमने महाभारत में दो अलग अलग लीलाएं देखी, जिसमें कभी भगवान ने ज्ञान, एक लीला में भगवान ने ज्ञान दिखाया और दूसरी लीला में ज्ञान नहीं दिखाया। पर अभी ब्रह्म विमोहन लीला ये एक ही ऐसी लीला है जिसमें भगवान ज्ञान दिखाते हैं और जिसमें ज्ञान भगवान भगवान नहीं भी दिखाते हैं। तो शुरुआत में क्या हुआ, जब ब्रह्मा जी ने सारे ग्वालों को, गायों को, बछड़ों को और ग्वालों को, ग्वाल बालों को भगा लिया, तो क्या हुआ?
तो ऐसे क्यों हुआ? भगवान पहले, भगवान तो मोहित हो गए। अच्छा भगवान एक तरह से एक साल तक उन्होंने क्या किया, भगवान सॉरी एक साल तक नहीं, पहले भगवान ने क्या किया, जब वो सारे ग्वाले गायब हुए तो भगवान इधर उधर ढूँढने लग गए, ये कहाँ चले गए, कहाँ चले गए, कहाँ चले गए। तो भगवान क्या कर सकते थे? भगवान अगर सर्वज्ञ हैं तो वो पहले थोड़ा सा मोहित हो जाने का का नाटक भी करने की उनको जरूरत नहीं थी, पर उससे क्या हुआ था, वह एक लीला बढ़ाना चाहते थे। कई कारण थे, हम उसके ब्रह्म विमोहन लीला क्यों हुई उसके अनेक कारण हम बता सकते हैं। भगवान ने उस समय जो सारे गोपों के रूप में विस्तार हुए थे, तो उस समय उन्होंने आ, आ, सारे गोपियों से विवाह कर लिया ताकि कोई अधर्म का उन पे आरोप न लगा सके बाद में। उन्होंने सभी जो ग्वाले जो गैया थे वो Krishna से प्रेम करना चाहती थी, तो Krishna जब विस्तारित हो गए गौों बछड़ों के रूप में तो बड़े ही उनको सानिध्य से प्रेम कर सके। सारे जो माताएं थी वृंदावन में, माताओं के उम्र के लोग थे, वो सब चाहते थे कि Krishna हमारे पुत्र के रूप में आ जाए, तो उनकी भी इच्छाएं पूरी की। तो अनेक कारण थे लीला के लिए, पर शुरुआत में क्या किया भगवान ने, ये क्या हो रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। पर बाद में भगवान ने अपना ऐश्वर्य दिखाया। अच्छा ब्रह्मा जी तुम ऐसे कर रहे हो तो मैं, तुम अपनी बुद्धि दिखा सकते हो तो मैं भी अपनी बुद्धि दिखा सकता हूँ, तुम अपना ज्ञान दिखा सकते हो मैं भी अपना ज्ञान दिखा सकता हूँ। तो क्या हुआ, ब्रह्मा जी को लगा कि मैंने मेरे मोह से Krishna को अकेला कर दिया है, पर Krishna ने अपने महामोह से क्या कर दिया, खुद को विस्तारित कर दिया। और फिर जो मोह में डालने वाले थे वो ही मोह में फंस गए। अरे ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, ये सारे ग्वाले कहाँ आ गए, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, क्या चल रहा है। तो भगवान यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वो अपने, उनको सब कुछ ज्ञात है, इसका उपयोग वो करते हैं किस चीज के लिए, कि किस तरह से अपनी लीला को आगे बढ़ाए। तो इसलिए भगवान की लीला में कभी-कभी वो ऐसे दर्शाते हैं कि उनके पास कुछ भी ज्ञान नहीं है, कभी-कभी दर्शाते हैं कि उनके पास पूरा ज्ञान है, तो अद्वितीय ज्ञान है। मतलब भगवान, वह उनका प्रधान उद्देश्य क्या है, स्नेह का आदान प्रदान करना। और एक उदाहरण दे सकते हैं कि भगवान को ज्ञान होते हुए भी उन्होंने अज्ञान के रूप में, अज्ञानी के रूप में कार्य किया। कैसे? कि जब वो शांति दूत के रूप में गए, अभी जब वो शांति दूत के रूप में गए थे, वे जब हस्तिनापुर आए तो उन्होंने उनके चयन के अनुसार वे विदुर के घर में रह रहे थे। जब विदुर के घर में वे रह रहे थे तो विदुर ने उनकी सेवा की और फिर विदुर बड़े उद्विग्न थे, चिंतित थे और उद्विग्न कहा कि हे प्रभु, वो कल आप जिस सभा में जा रहे हो, उसी सभा में द्रौपदी का अपमान हुआ था। द्रौपदी का वस्त्रहरण करने का प्रयास किया गया था। और वो जो हुआ उसके लिए आज तक मेरे हृदय में बड़ी ग्लानि है कि मैं उसे रोक नहीं पाया। मैंने पूरा प्रयास किया पर मैं रोक नहीं पाया। पर वो जो अपमान है, वह जो द्रौपदी का अपमान, उससे मुझे ग्लानि हो रही है। और मैं ये कदापि सहन नहीं कर पाऊंगा कि कल आपका भी वहां पे उसी तरह से अपमान हो जाए। और मैं जानता हूं कि दुर्योधन आपकी बात नहीं सुनने वाला है, और न केवल वो आपको, आपको, आपके प्रस्ताव को ठुकराएगा, पर वो आपका अपमान भी करेगा। वह ऐसे एक संशय हो रहा था कि क्या था, दुर्योधन ने बताया था सभा में कि जब Krishna आएगा तो मैं Krishna को बहुत से भेंट दूंगा और उसको अपने तरफ लाने का प्रयास करूंगा, और पर अगर ऐसे नहीं कर पाए तो क्या होगा, मैं Krishna को गिरफ्तार कर लूंगा, और Krishna अगर बंदी बन जाएंगे तो पांडवों का जो क्षमता है, शक्ति है, बड़ी कम हो जाएगी। तो भीष्म बड़े क्रोधित हो गए कि ये क्या मूर्खता है, जो शांति दूत के रूप में है उसका कभी गिरफ्तार नहीं करना चाहिए, और तुम गिरफ्तार करना भी चाहोगे तो कर नहीं पाओगे, क्योंकि Krishna भगवान है। और पर मैं ऐसी सभा में जो बातें हो रही है मैं यहाँ पे बैठूंगा ही नहीं, चले गए वहां पे भीष्म। पर विदुर को ये पता था, विदुर ने बताया कि अगर तुम्हारा तुम्हारा तुम्हें गिरफ्तार करने का प्रयास करे, कोई बंदी बनाने का प्रयास करे, तो यह, यह, यह प्रयास भी तुम्हारे लिए अपमान के रूप में है और यह मैं सहन नहीं कर पाऊंगा। तो मान लीजिए अभी कुछ समय पहले भारत और चाइ-, चाइना के बीच में कुछ, अ, टेंशन था डोकलाम की जगह पे, और फिर अलग-अलग कारणों के कारण, अलग-अलग जगहों के कारण। तो तभी भारत के मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट हो सक-, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो सकते हैं, मिनिस्टर ऑफ सिक्योरिटी, और चाइना के मिनिस्टर ऑफ सिक्योरिटी है, भारत के कमांडर हो सकते हैं, उनके कमांडर हो सकते हैं, वो एक दूसरे से बात करते हैं। पर मान लीजिए भारत के प्रधानमंत्री ही जाते हैं चाइना में बात करने के लिए, तो इसका मतलब क्या होगा कि भारत बहुत ही तीव्रता से शांति चाहता है। And India is going there, in the most important person from India in the Indian government, Bharat की सरकार में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति जा रहा है। और अगर मान लीजिए जब वो चाइना में जाते हैं और चाइना वहां पे बातचीत के नाम पे उनको गिरफ्तार कर लेता है, तो क्या होगा, पूरा भारत जल के उठेगा, उससे, उससे क्रोध से उत्तेजित हो जाएगा। तो ये बहुत पूरे भारत का अपमान हो जाएगा कि भारत के प्रधानमंत्री को गिरफ्तार करे आप। तो उस तरह से जो Krishna को गिरफ्तार करना जो ये जो ये जो योजना थी, तो बोले कि आपका जो अपमान है मैं सहन नहीं कर पाऊंगा, तो आप क्यों जा रहे हो उस सभा में, आप यहाँ पे आप क्यों ये शांति का प्रस्ताव लेके आए?
और तभी Krishna ने कहा कि हे विदुर, तुम जो भी कहते हो वो सही है। मैं जानता हूं कि दुर्योधन मेरी बात सुनने वाला नहीं है, पर मैं चाहता हूं कि सारे विश्व को पता चले कि मेरे भक्तों ने का हर तरह से प्रयास किया कि युद्ध न हो, तो कोई भी उनको दोष न दे कि उनके कारण ये युद्ध हुआ, इसीलिए मैं यहां पे आया हूं। तो यहां पे क्या होता, भगवान का ज्ञान था, पर ज्ञान होते हुए कुछ और उनका उद्देश्य था। तो Krishna may have the opulence, Krishna के पास ज्ञान होता है, पर केवल ज्ञान के अनुसार वो कार्य नहीं कर सकते हैं। कभी-कभी होता है कि उनका प्रेम होता है इतना कि जो मिशन जो है वह फेल होने वाला है, पता है कि जो भगवान कुछ करना चाहे और भगवान यशस्वी हो, ये कैसे संभव है? तो भगवान यहाँ पे अयशस्वी होते हैं, पर वो उनको के उससे भी अपना प्रेम दर्शा रहे हैं वो। तो अभी इस ऐश्वर्य का हम सबसे क्या संदर्भ है कि जब भी हम किसी को बहुत बुद्धिमान देखते हैं, किसी भी व्यक्ति को हम बहुत ज्ञानी देखते हैं, तो एक तरह से अरे हम उनसे कैप्टिवेट हो सकते हैं या उनसे इंटिमिडेट हो सकते हैं कि ये व्यक्ति इतना बुद्धिमान है तो जो, जो बोलता है सही होगा। पर अगर वो कोई और अलग तत्व ज्ञान बता रहा है, कोई भौतिकवाद के बारे में बता रहा है, नास्तिकवाद के बारे में बता रहा है, कि नास्तिक विज्ञान के बारे में बता रहा है, बता रहा है, कोई तत्व ज्ञान बता रहा है, तो हम उनसे अरे बाप रे इतना बुद्धिमान व्यक्ति ऐसे बातें करता है, तो मैं इसका प्रतिकार कैसे कर सकता हूँ? तो हमें क्या देखना चाहिए कि ऐसे ऐसे होने की जगह पे हमें देखना चाहिए कि ये जो गुण है इसमें भगवान का ज्ञान का ऐश्वर्य इस व्यक्ति में दर्शाया जा रहा है, और इस ज्ञान को मैं अभी इस ऐश्वर्य को आकर्षित होकर क्या मैं भगवान के करीब जाऊंगा या दूर जाऊंगा। जैसे मैं देखा कि यहाँ पे इस सागर से बूंद आए हैं, पर इस सागर के बूंद से मैं सागर के करीब जा रहा हूँ या सागर के दूर जा रहा हूँ। तो उसके अनुसार हमें उस व्यक्ति के बुद्धि को बुद्धि को देखकर क्या कार्य करना चाहिए ये हम समझ सकते हैं। तो ये this is the relevance of the opulence for us. तो अभी कई और पॉइंट है, पर एक पॉइंट के साथ मैं इसका अंत करूंगा कि भगवान सर्वज्ञ है। तो उसका मतलब क्या है कि भगवान हमारे हृदय में है और हमारे हर कार्य को जानते हैं। पर भगवान कैसे है? Krishna's presence is not to catch us when we go wrong, when we do wrong, but it is to catch us when we fall. कि भगवान ऐसे नहीं है, कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं उनके जीवन का आनंद होता है दूसरों के गलतियों को पकड़ना। ए, तुमने ये किया, तुम मूर्ख हो, तुम निकम्मे हो, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो। तो एक मैं एक मंदिर में था और वहाँ पे पुजारी आए थे, वो बड़े पीड़ित हो गए लगे थे मुझे। बोले थे कि you know मैं बड़े ही श्रद्धा से, भक्ति से, ध्यान पूर्वक भगवान के वो चीफ पुजारी थे, तो वहाँ पे मंदिर में ज्यादा भक्त नहीं थे, मैं भगवान को ड्रेसिंग करता हूँ और एक भक्त आते हैं, वो हर रोज दर्शन लेते हैं और दर्शन आने के बाद मुझे बात है कि तुमने ये भगवान की पगड़ी सही नहीं डाली है, भगवान का ये फ्लूट अच्छा नहीं डाला है, भगवान का जो पंखा था ये ऐसे, जो मोर पंखा था ये ऐसे था, ऐसे था। वो हर रोज दोष ढूंढते हैं वो। तो मैं उनसे पीड़ित हो गया, क्या करूं मैं? तो बोलते कि मुझे ऐसे लगता है कि वो भगवान के दर्शन में आनंद नहीं ले रहे, भगवान के श्रृंगार में जो दोष है वो दिखाने में उनका आनंद है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं, तो क्या होता है, वो जो दोष है वो पकड़ने में आनंद लेते हैं। तो भगवान से, भगवान के पास सर्व सब ज्ञान है, तो भगवान हमारे सबके दोष जानते हैं, हम सब गलतियां करते हैं वो जानते हैं, पर भगवान उसमें आनंद नहीं लेते हैं। भगवान क्या है कि हम हम कुछ कार्य कर रहे हैं, गलत कार्य करते हैं, तो हम गलत कार्य कर रहे हैं, ठीक है, तो भगवान हमें उन गलत कार्यों से बचाने के लिए अपने सर्वज्ञता का इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए हमें समझना चाहिए कि भगवान का एक ऑफिशियल पर्पज है परमात्मा के रूप में, और भगवान का एक पर्सनल पर्पज है भगवान के रूप में, व्यक्तिगत के रूप में। हम जानते हैं कि ये फर्क भगवान नौवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में बताते हैं, समोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेषोस्ति न प्रिया, ये भजन्ति तु माम भक्त्या मयि तेषु चाप्यहम्। तो ऑफिशियल पर्पस जो है यह भगवान के 9.29 ए और बी में है। ए और बी मतलब क्या? ये एकेडमिक सर, ये कभी कभी स्कॉलरी सर्कल्स में जब हम एक श्लोक के बारे में बता रहे हैं तो पहली पंक्ति को ए बोलते हैं, दूसरी पंक्ति को बी बोलते हैं। तो फिर ये पर्सनल पर्पस जो है 9.29 सी और डी में है। तो समोहम सर्वदेशु भूतेषु न मे द्वेषोस्ति मे प्रिया, कि ये क्या है, भगवान एक इनर विटनेस के रूप में कार्य कर रहे हैं, अंतः साक्षी के रूप में। तो वहां पे क्या है, अगर हमने जो भी हमारे कुछ बुरा कर्म किया है, दुनिया में किसी ने नहीं देखा है वो, फिर भी हम पकड़े जाएंगे, क्योंकि भगवान सब कुछ देखते हैं। एक बार एक व्यक्ति स्पीड लिमिट के काफी आगे ड्राइव कर रहा था, स्पीड लिमिट 60 था और वो 80 90 पे ड्राइव कर रहा था। तो 90 पे ड्राइव कर रहा था तो वो पुलिस ने उनको रोक लिया और उन्होंने क्या तुमने स्पीड लिमिट नहीं देखा? तो वो व्यक्ति ने कहा मैंने स्पीड लिमिट को देखा पर आपको नहीं देखा। <laughs> मतलब क्या उसका भाव है, स्पीड लिमिट प्रॉब्लम नहीं है पर आप हो इसलिए प्रॉब्लम है वो, आप नहीं होते तो मैं स्पीड लिमिट के पूरे चला जाता था और कुछ नहीं, कोई नहीं पकड़ता था मुझे।
पर ऐसा भाव नहीं है। हम, हमें शायद ट्रैफिक पुलिस नहीं पकड़ेगी, पर भगवान सब कुछ जानते हैं। तो ऑफिशियल पर्पस क्या है कि हमें हमारे कर्मों का फल देना। ये कैसे है कि कोई कोई शायद गुनहगार है या गुनहगार होने का संशय है तो उस पर जो पुलिस है वो निगरानी कर रहे हैं, वह एक भाव है। तो भगवान का सर्वज्ञता है वह एक दृष्टि से इस तरह से भी आती है, पर भगवान का व्यक्तिगत उद्देश्य क्या है कि वह एक माता के समान है और माँ देख रही है कि बच्चा चलने का प्रयास कर रहा है, और जब बच्चा चलते चलते गिर जाता है तो माँ तालियां नहीं बजाती, गिर गया तू, गिर गया, गिर गया तू, हंसने लगती है। कभी माता ऐसे नहीं करती है। क्या करती है, जब बच्चा चलता है, गिरने लगता है, तो माता दौड़ते हुए जाती है, उसको पकड़ती है और उसको उठा लेती है, उसको संभाल लेती है। तो भगवान का सर्वज्ञता क्या है? हमारा God's omniscience is for us, not against us. भगवान सब कुछ जानते हैं। जो तो भगवान देखते हैं कि जब हम कुछ गलत कार्य करने के करने लग जाते हैं तो भगवान हमें अंदर से बाहर से हर तरह से मार्गदर्शन देते हैं। परमात्मा के रूप में बोलते हैं, किसी कोई भक्त के रूप में आके बोल सकते हैं, कोई परिस्थिति के द्वारा हमको बता सकते हैं कि ऐसा कार्य मत करो, तुम सही चुनाव करो, तो और तुम इस तरह से मेरे पास आओ। तो हमें देखना, हमें क्योंकि भगवान मेरे हृदय में है, यह समझ के हमें डरना नहीं है। हमें क्या करना है, हमें उससे instead of feeling scared we should feel encouraged, we should feel strengthened कि अगर मैं कुछ गलत कार्य करूंगा तो भगवान मुझे सही मार्ग देंगे, और उसके लिए ही भगवान इसमें मेरे हृदय में प्रस्तुत है, मेरे हृदय में विद्यमान है। और विष्णु सहस्त्रनाम के एक श्लोक के साथ हम अंत करते हैं कि विष्णु सहस्त्रनाम जो है, आप जानते हैं भगवान के हजार नामों के बारे में उल्लेख है। और अनिमिषो निमिष स्वाग्री वाचस्पतिरुदारधि, विष्णु सहस्त्रनाम ये दक्षिण भारत में बहुत बताया जाता है। तो अभी विष्णु सहस्त्रनाम के अनेक अर्थ बताए गए। बलदेव विद्याभूषण ने उन सहस्त्रनामों का बहुत सुंदर अर्थ बताया है। और वो क्या बताते हैं वहां पे कि जब ये दो नाम है, अनिमिष और निमिष, तो हम जानते हैं अनिमिष का मतलब क्या है कि जो व्यक्ति कभी भी अपने पल, उनके पलक नहीं झपकती है, और निमिष मतलब जो पलक झपकती है। हम्म? तो दो नाम है विष्णु के। अभी अलग अलग नाम क्यों है? विरुद्ध नाम है एक तरह से, अनिमिष और निमिष। तो बलदेव विद्याभूषण इसका बहुत सुंदर अर्थ बताते हैं। बोलते हैं अनिमिष का मतलब क्या है कि अगर कोई भक्त कुछ सेवा करना चाहता है भगवान की, कुछ सेवा करने का प्रयास करता है, तो भगवान एक पलक भी नहीं झपकते हैं। भगवान पूरे ध्यान पूर्वक उस सेवा को देखते हैं, उस सेवा को याद रखते हैं और उस सेवा का फल प्रदान करते हैं उसमें। तो God never forgets even the smallest service that we do. छोटी से छोटी सेवा भी भगवान भूलते नहीं है। और उसका उदाहरण महाभारत में आता है कि जब Krishna और अर्जुन एक बार बातचीत कर रहे थे अपने कमरों में, और तभी वो, तभी द्रौपदी वहां पे आई और द्रौपदी ने कुछ फल वहां पे रख दिए और वो देखे कि अच्छा या वे कुछ व्यक्तिगत बातें कर रहे हैं, तो वहां से जाने लग गई। तो Krishna ने वो फल उठाए और वो, वो जो काटने लगे फल, तो काटते काटते क्या हो गया, ये लीला के रूप में है, पर उनका, उनको उंगली कट गई और थोड़ा खून वहां पे आने लग गया। तो जब घाव हो गया तो द्रौपदी ने देखा तो द्रौपदी दौड़ते हुए आ गई और उनकी जो सिल्क की साड़ी थी तुरंत उन्होंने उसको फाड़ा और वो उसको उनको वहां पे बैंडेज कर दिया। तो जब अभी द्रौपदी बड़ी चिंता में थी, पर Krishna द्रौपदी को देखकर हंस रहे थे, स्मित कर रहे थे, बोले द्रौपदी मैं ये सेवा कभी नहीं भूलूंगा। और द्रौपदी ने अपने साड़ी का एक थोड़ा सा भाग दे दिया Krishna को, और Krishna ने क्या किया, असीमित मात्रा में साड़ी प्रदान कर दी उनको, जब वस्त्र हरण का हो रहा था तभी। तो अनिमिष, छोटी सी सेवा भी भगवान नहीं भूलते हैं। भगवान सर्वज्ञ है, वो सब कुछ जानते हैं, सब कुछ याद रखते हैं। तो ये अनिमिष का अर्थ हो गया। पर निमिष का अर्थ क्या है, बलदेव विद्याभूषण बताते हैं कि जब भक्त, जब, जब भक्त कोई सेवा करने का प्रयास कर रहा होता है और वो सेवा करते समय कुछ गलती कर देता है, तो भगवान अपनी पलक झपक लेते हैं और वो गलती को देखते नहीं है, गलती को वो दो नजरअंदाज कर देते हैं। और इसका उदाहरण देते हैं कि इसका उदाहरण है, बलदेव विद्याभूषण ये उदाहरण नहीं देते, पर हम यहाँ पे उदाहरण चर्चा कर सकते हैं उसके बारे में। पूतना का, पूतना आती है वह भगवान का वध करने के लिए। जब वो आती है तो भगवान अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। तो अहो बकीयम स्तनकालकूटम, उद्धव ये गाते हैं कि कि भगवान पूतना मेरा वध करने आई है, उसको नहीं देखते। अच्छा उसने अपना स्तन मुझे दिया, वो उसका दूध देने देने के लिए, उसका थोड़ा सा सेवा भाव था, तो ठीक है, थोड़ा सा सेवा भाव था, उसको और बढ़ा दो, और उसको सनातन काल के लिए सेवा करने का मौका देते हैं भगवान भगवत धाम में, उनको अपनी धात्री बना लेते हैं। तो यह है भगवान का भगवान की करुणा। तो भगवान जब हम भक्त सेवा करते हैं, भक्ति भक्ति से उनके पास आते हैं, न मे द्वेषोस्ति न प्रिया, यह सत्य है, पर जो भक्ति से आते हैं, ये भजंती तुमाम भक्त्या मयि ते तेषु चाप्यहम, मैं उनमें हूं और वो मुझ में है, भगवान कहते हैं। तो इसलिए भगवान के ज्ञान के ऐश्वर्य का अब जब हम समझेंगे तो उससे हमें भयभीत नहीं होना है। हम समझते हैं कि भगवान हमारे साथ है और हमारे कमियों को भगवान जानते हैं, पर हमारे कमियां, हमारे गलतियां उसकी सजा देने के लिए भगवान हमारे हृदय में नहीं है, हमें उनके परे ले जाने के लिए, उनको सुधारने के लिए है। और भगवान जैसे सर्व, भगवान से अधिक सक्षम कौन हो सकता है? ऐसे भगवान अगर हमारे साथ है तो हम कोई भी कमी क्यों ना हो, कोई भी गलती क्यों ना हो, उस सबके परे जा सकते हैं। और धीरे धीरे भगवान की सेवा में हम रहेंगे तो हम शुद्ध हो जाएंगे और उन भगवान को प्राप्त कर सकते हैं जो प्रेम, ऐश्वर्य, प्रेम, बुद्धि, सौंदर्य, इन सब ऐश्वर्यों के अनंत असीमित सनातन स्रोत है। तो सारांश में आज हमने चर्चा की भगवान के ज्ञान ऐश्वर्य पे, पर उसमें तीन चीजें हमने देखी। सबसे पहले भगवान के ऐश्वर्य का महत्व क्या है कि भगवान के जो ऐश्वर्य है उसके द्वारा हम उनकी ओर आकर्षित होकर होते हैं। हम्म? तो सबसे पहले हम देखा कि दो संकल्पना हो सकती है भगवान की, God is the basis of all, भगवान सब चीजों के स्रोत है, और दूसरा भगवान सर्वश्रेष्ठ है। तो इन दोनों के बीच में क्या आता है? इन दोनों के बीच में आता है कि किस तरह से ये दोनों सत्य है और भगवान में सब ऐश्वर्य भी है और भगवान सब सब सबके ऐश्वर्यों के स्रोत है। और ये पहले समझना है हमें भगवान के बारे में। और फिर उसके बारे में हम देखा कि भगवान केवल ऐश्वर्यों के दर्शाने में आनंद नहीं लेते हैं, वो ऐश्वर्यों से कैसे भक्तों के साथ आदान प्रदान कर सकते हैं प्रेम का, उसके उसमें वो आनंद लेते हैं। इसलिए कभी कभी वो ऐश्वर्य दर्शाएंगे, कभी कभी ऐश्वर्य छिपा भी देंगे। और हमने तीन लीलाओं की चर्चा की किस तरह से भगवान ऐश्वर्य दर्शाते हैं या छिपाते हैं। महाभारत के नौवें दसवें दिन भीष्म के साथ पांडव का आदान प्रदान के संदर्भ में, फिर दूसरा ब्रह्म विमोहन लीला, <clears throat> एक लीला में दोनों दर्शाते हैं। तीसरा कि Krishna के शांति दूत की लीला। और अंत में हम देखा कि हमें कैसे समझना चाहिए भगवान के ज्ञान का ऐश्वर्य। ऐसे नहीं है कि हमें कि भगवान एक पुलिस है जो हमें हमें गलती करते ही हमें पकड़ेंगे और जेल में डाल देंगे। भगवान एक माँ के रूप में है जो हम गलती करेंगे तो हमें सुधारने में मदद करेंगे। और अनिमिष और निमिष जो बलदेव विद्याभूषण जी बताते हैं, भगवान के आज जब हम सेवा करते हैं भगवान बिना भूले उस सेवा को का हमें फल देते हैं, और हम कोई गलती करते हैं तो भगवान उसे नजरअंदाज कर देते हैं बड़ी करुणा से। तो ऐसे भगवान हमारे सबके स्वामी हैं और हम प्रार्थना कर सकते हैं कि उनकी ओर हम आकर्षित हो जाए, जिससे कि उनकी दिव्य लीला में हम और अधिक अधिक सहभागी हो सके और उनका संग प्राप्त कर सके। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री Krishna भगवान की जय।
श्री जन्माष्टमी महामहोत्सव की जय, श्री प्रभुपाद की जय, गौर भक्तवृंद की जय। तो किसी का कोई एक सवाल है? Do we have time for questions?
हाँ, yes yes Prabhu ji, around ten minutes are there.
Okay, sure.
किसी भक्त का कोई प्रश्न है तो वो पूछ सकते हैं यहाँ पे हाथ उठा के, और नहीं तो चैट में लिख के ऑनलाइन किसी डिवोटीज का अगर कोई प्रश्न है तो। यहाँ पे एक प्रश्न है प्रभु जी।
Hare Krishna Prabhuji. Uh, thank you for very uh, uh, good class and very technically explaining this uh, this thing. Uh, Prabhu ji एक दो बार क्वेश्चन आता है, मैंने एक दो बार पढ़ा भी है, लेकिन उसका क्लियर अंडरस्टैंडिंग मैं आपसे जानना चाह रहा था। ये ओमनीपोटेंस पैराडॉक्स करके एक कंसेप्ट है वेयर uh, बताते हैं कि can Krishna create something which he can not lift. So generally मैं प्रभुपाद का आंसर सुनते हैं कि yes he can create and then he can lift it also. पर uh, जब हम स्टूडेंट्स को समझाते हैं तो मतलब उसको और थोड़ा टेक्निकली अगर आप बता पाएँ तो ओमनीपोटेंस पैराडॉक्स को।
तो जो ऑमनीपोटेंस पैराडॉक्स है कि भगवान अगर सर्वशक्तिशाली है तो फिर क्या उसका तो क्या भगवान ऐसे कोई चीज कर सकते हैं जो आ, क्या ऐसी चीज है जो भगवान नहीं कर सकते हैं? जैसे क्या भगवान ऐसे पत्थर बना सकते हैं जो उनको उठा नहीं सकते हो? तो इसका कई स्तरों पे हम उत्तर दे सकते हैं कि कैसे है। सबसे महत्वपूर्ण यह है कि जैसे मैं बताया कि God is not stuck with his opulence. Hmm? This opulence कि भगवान के जो गुण है, भगवान का जो ऐश्वर्य है, वह उनको डिफाइन नहीं करते हैं, वह उनके ऐश्वर्य को डिफाइन करते हैं। तो ये समझना बहुत जरूरी है। ऐसे नहीं कि भगवान ऊँचे हैं तो उनको ऊँचा ही रहना चाहिए हमेशा के लिए। वो चाहिए तो वो वो अनोरणीयाम महतो महियान, सबसे बड़े भी हो सकते हैं, सबसे छोटे भी हो सकते हैं वो। तो आ, हमारे पास ऐसे नहीं है कि कुछ लोगों को ऐसी स्मृति होती है कि हमें लगता है कि मैं इतना जानता हूँ, मैं इतना सुनता हूँ, पर भूल जाता हूँ सब कुछ। तो ये मैं भूलना नहीं चाहता, याद रखा तो कितना अच्छा हो जाएगा। पर कुछ लोग, कुछ एक्सेप्शनल लोग होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो भूलना चाहते हैं पर भूल नहीं पाते कुछ। कुछ कुछ बुरी चीज देखी है, कुछ बुरा प्रसंग हुआ है, वो भूल ही नहीं पाते हैं। और वह भी एक तरह से वह स्मरण शक्ति जो है, वह स्मरण शक्ति न होना हमें शाप लग सकता है, स्मरण पर स्मरण शक्ति होना भी शाप हो सकता है कि बहुत सी ऐसी चीजें जो हम भूलना चाहते हैं पर भूल ही नहीं पाते। तो क्या है कि उस कभी-कभी हमारे पास जो शक्ति है, हमारे पास जो भी चीज है उससे we are stuck with that, उसको हम छोड़ नहीं सकते। पर भगवान ऐसे नहीं है।
तो <clears throat> can God do a thing, is there anything that God can't do? तो प्रभुपाद जी ने एक सरलता पे उसे उत्तर दिया कि भगवान एक पत्थर बनाए जो उनको उठा नहीं सकते हैं और फिर भगवान उसको उठा देंगे। तो उसका मतलब वही भगवान एक प्रभुपाद जी एक, एक Prabhupada not going to the philosophy underlying it. Prabhupada क्या कह रहे हैं कि भगवान की जो शक्ति है उससे वो सीमित नहीं है। तो भगवान के पास एक समय ऐसा है वो कि वो पत्थर को उठा नहीं सकते, पर बाद में वो अपनी शक्ति का विस्तार करेंगे और वो पत्थर को उठा देंगे। तो अंडरलाइंग थीम इज कि भगवान अपने जो उसका मूल प्रिंसिपल है, मूल धारणा यह है कि भगवान अपने गुणों से सीमित नहीं है। भले ही वो गुण असीमित क्यों हो, उसके द्वारा भगवान निर्धारित नहीं है। दूसरा चीज यह है कि भगवान ने ही कुछ इस जगत के जगत के चलने के लिए कुछ सिस्टम बनाई है और भगवान उसके परे नहीं जाते हैं। क्या वो जा सकते हैं? वो जा सकते हैं, पर कैसे जा सकते हैं ये समझना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो कुछ लोग कहते हैं कि can God make a square circle, कि कोई जो सर्कल है, सर्कल वो गोल होता है, स्क्वायर जो होता है वो अलग रूप का होता है, तो ये दोनों के रूप अलग होते हैं। तो can God made make a square circle? तो अभी हमें समझना चाहिए कि ये जो ऐसे एक सवाल है, या कोई और सवाल हो सकता है कि को, को, कोई can God change the past, कि अभी भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इंडिपेंडेंट हो गया, तो क्या भारत 13 अगस्त 1947 को इंडिपेंडेंट हो सकता हो? क्या भगवान चेंज कर सकते पास्ट को? तो अभी ये हमें समझना चाहिए कि जब हम इम्पॉसिबिलिटी कहते हैं, कोई असंभव है, तो उसमें कई और चीजें हैं कि एक है फिजिकल इम्पॉसिबिलिटी और दूसरा है लॉजिकल इम्पॉसिबिलिटी। तो फिजिकल इम्पॉसिबिलिटी मतलब जो एक शारीरिक स्तर पे, व्यवहारिक स्तर पे असंभव है। तो मान लीजिए अभी मेरे पास ये वाटर बॉटल है, तो अभी मैं उसको उठा सकता हूँ, पर यहाँ पे इसके नीचे एक चींटी होगी, तो अगर वो चींटी यहाँ से जा रही है, चींटी के लिए ये वाटर बॉटल उठाना, ये चींटी के लिए वाटर बॉटल एक बड़े पहाड़ के समान होगा, उसके लिए उठाना नामुमकिन है ये। क्यों? क्योंकि वो चींटी है, तो वो उसके लिए शारीरिक स्तर पे नामुमकिन है। तो what is physically impossible for us can be done by God, क्योंकि हमारी, हमारे लिए, हमारे लिए गोवर्धन पर्वत बहुत बड़ा है, पर भगवान के लिए तो हम एक चीज, जैसे हमारे लिए गोवर्धन पर्वत कैसे है, चींटी के लिए ये, ये बॉटल के समान है, पर भगवान के लिए नहीं है। भगवान बड़े, भगवान असीमित है, तो वो आसानी से उसको उठा सकते हैं। तो what is physically impossible can be made possible.
So omnipotence means God can do that which is impossible for us. जो हमारे लिए असंभव है भगवान कर सकते हैं, फिजिकली इम्पॉसिबल। पर जो लॉजिकली इम्पॉसिबल है, जो संकल्पना के स्तर पर भी असंभव है, कि संकल्पना के स्तर पर असंभव मतलब क्या, कि स्क्वायर और सर्कल, चौकोन और वर्तुल, ये दोनों दो तर्क के स्तर पर अलग है। तो अभी क्या भगवान ये कर सकते हैं? भगवान सब कुछ कर सकते हैं, पर वो कैसे करेंगे यह समझना ही हमारे समझ के परे है, क्योंकि because our brain itself works according to some conceptions. कि हमारे, हमारे, हम जब जगत में कार्य करते हैं तो कुछ धारणाएं हैं, कुछ संकल्पनाएं हैं, उनके अनुसार हम कार्य करते हैं। तो अगर कुछ उन संकल्पनाओं के ही विपरीत होगा तो वह कैसे हो सकता है, यही हम समझ नहीं पाएंगे। तो इसीलिए it is not impossible for God, it is impossible for us to understand how it is possible for God, because it is a limitation of our thinking capacity. कि ये भग-, कुछ भी चीज भगवान के लिए असंभव नहीं है, पर ये भग-, जो चीजें हमारे लिए तर्क के आधार पर ही समझना नामुमकिन है, तो क्या है वो भगवान के लिए कैसे सम-, मुमकिन है, भगवान के लिए कैसे संभव है, वह समझना हमारे लिए असंभव है। तो कुछ झलक हम ले सकते हैं कि अगर हम कह सकते हैं कि अनेक ब्रह्मांड है, तो इस ब्रह्मांड में भारत इस, इस तारीख पे, आ, स्वतंत्र हुआ, किसी और ब्रह्मांड में भारत किसी और तारीख पे स्वतंत्र हो सकता है। तो कुछ अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसे भगवान के लिए संभव हो सकता है वो। बट द ऑमनीपोटेंस पैराडॉक्स की कैसे है कि कुछ लोग कहते हैं कि भगवान क्या भविष्य जानते हैं, अब भविष्य जानते हैं तो क्या भगवान भविष्य को परिवर्तित कर सकते हैं? तो या तो वो जान सकते हैं या परिवर्तित कर सकते हैं, इधर ऑमनिशिएंट और ही इज ऑमनीपोटेंट। अगर वो परिवर्तित कर सकते हैं तो जब भी चाहेंगे परिवर्तित करेंगे तो उनको पता नहीं होगा क्या होने वाला है। अगर वो जानते हैं और ऐसे ही होने वाला है तो उसको परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। तो फिर ये क्या ये विरोधाभास है? नहीं। जैसे कैसे है कि जब भगवान कहते हैं वो जानते हैं, हमें समझना चाहिए कि व्हाट डज knowledge मीन, कि भगवान ने हम सबको स्वतंत्रता दी है और वह स्वतंत्रता भगवान ने हमें ऐसी भेंट दी है और वो जो भेंट हमसे कभी लेते नहीं है वो। हम्म? तो इसीलिए जब हम कहते हैं कि भगवान भविष्य को जानते हैं, so God's knowledge of the future is like our knowledge of the past. भगवान का जो ज्ञान है भविष्य के बारे में, वह हमारा ज्ञान भूतकाल के बारे में समान है। भगवान समय के परे रहते हैं। समय के परे रहते हैं मतलब मान लीजिए कोई अगर गाड़ी ड्राइविंग कर रहा है, हम्म, और वो कोई बड़े रास्ते पे है, नेशनल एक्सप्रेस वे है, हाईवे है, उस पर गाड़ी ड्राइविंग कर रहा है और कोई ऊपर सैटेलाइट से देख रहा है, वो उस रोड सिस्टम में है ही नहीं, रास्ते के सिस्टम में है ही नहीं, वो ऊपर से देख रहा है। तो वो व्यक्ति जानता है कि यहाँ पे अभी ये ये इंटरसेक्शन आएगा, ये चौक आएगा, तो अगर आप इधर टर्न करेंगे तो ये इधर टर्न करेंगे, सो कोई मुंबई से जा रहा है बाहर, ठीक है, वो ऐसे सीधा जाता है, वो अगर नॉर्थ की ओर जाएंगे तो दिल्ली पे चले जाएंगे, वो सीधा जाएंगे तो कलकत्ता चले जाएंगे, साउथ की ओर जाएंगे तो वो चेन्नई चले जाएंगे, ठीक है, जानता है वो। तो God knows which choices will lead to which consequences, but he doesn't control which choice each soul will make. कि भगवान जानते हैं कि कौन से चुनाव से क्या परिणाम होगा, पर भग, क्योंकि भगवान ने हमको स्वेच्छा दी है तो इसीलिए कौन सा चुनाव हम करेंगे वो नियंत्रित नहीं करते भगवान। और अगर वो हमारा चुनाव नियंत्रित नहीं करते हैं तो वो भगवान खुद के चुनाव पर क्यों नियंत्रण डालेंगे? जैसे भगवान चाहे वैसे चुनाव कर सकते हैं। So underlying, to conclude this answer, see, underlying God's omniscience and his omnipotence is his omnibenevolence. कि भगवान सर्वज्ञ है, भगवान सर्वशक्तिशाली है, पर उससे भी महत्वपूर्ण है कि भगवान सबके हित चिंतक है। भगवान सबके हित चिंतक है। सुहृदम सर्वभूतानाम। तो दूसरों का हित करने के लिए कभी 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 भगवान अपने सर्वज्ञत्व को प्रकट करेंगे, कभी कभी भगवान अपने सर्वशक्तिमत्व को प्रकट प्रकट करेंगे। पर क्या चीज भगवान कब प्रकट करेंगे यह किस पे निर्भर है, वह किस तरह से भगवान अपने भक्तों के साथ आदान प्रदान करना चाहते हैं वह दिखाने के लिए। तो एक तरह से वही शांति दूत की अगर लीला लेते हैं हम, तो क्या भगवान को ज्ञान था कि दुर्योधन नहीं सुनेगा? ज्ञान था जरूर, पर भगवान ने क्या किया, फिर भी कोई और उद्देश्य था उनका। क्या उद्देश्य था कि मैं भक्तों को दिखा सकूं, कि दुनिया को दिखा सकूं कि पांडवों ने पूरा प्रयास किया युद्ध न हो इसके लिए। और जब उनके सर्वज्ञत्व से फल नहीं हुआ, दुर्योधन उनका उनका आ, आ, उनको गिरफ्तार करने का प्रयास किया, तो क्या हुआ, तभी भगवान ने अपने सर्वशक्तिमत्ता का प्रदर्शन कर दिया और भगवान विश्वरूप दिखा दिया उन्होंने। और जब विश्वरूप दिखा दिया तो तभी क्या हो गया, तो दुर्योधन उसके सारे सैनिक थे, वो भयभीत होकर नीचे गिर गए, कुछ बेहोश हो गए, सब कुछ ने आंखें, सबने लगभग आंखें बंद कर ली, कुछ देख ही नहीं पा रहे थे वो, देख सहन नहीं कर पाते जो दिख रहा था उनको वो। अभी भगवान चाहते तो तभी ही सारे कौरवों का वध कर सकते थे। उन्होंने उनको निष्, निष्प्रभ कर दिया था, निष, निष्क्रिय कर दिया था वहां पे। पर भगवान ने वैसे नहीं किया। क्यों? भगवान का उद्देश्य कुछ और था। भगवान का उद्देश्य था कि वो अर्जुन को और पांडवों को श्रेय दे कि कैसे उन्होंने धर्म संस्थापनार्थ है, कि भगवान के धर्म संस्थापन के मिशन में, के उद्देश्य में उन्होंने कितना महत्वपूर्ण योगदान किया। तो इसीलिए हमें देखना है कि भगवान किसी एक गुण के अधीन नहीं है। भगवान का उद्देश्य है कि वो सबका कल्याण चाहते हैं, और इसीलिए कल्याण के, के लिए वो कभी कोई चीज कर सकते हैं, कभी कोई चीज नहीं कर सकते हैं। कभी कभी सर्वज्ञ तो दिखाए गए, कभी कभी अपने सर्वशक्तिमत्व दिखाए गए, और कभी कुछ भी नहीं दिखाए गए। तो इसीलिए ये ऑमनीपोटेंस पैराडॉक्स वो क्यों आता है कि ऐसे लोग we think that God is stuck with his opulence and that his opulences control him, कि भगवान के जो ऐश्वर्य उनको नियंत्रित करते हैं। पर अगर हम समझते हैं कि कि भगवान उनके ऐश्वर्य से नियंत्रित नहीं है, तो फिर वो उनकी जो ऐश्वर्य है वो उनके सेवक है, उनके सेवा में उनके उनके सही उनके लिए एक औजार के रूप में है, तो फिर हम इस पैराडॉक्स के परे जा सकते हैं। Hare Krishna.
Hare Krishna.
Let's stop here. बहुत बहुत धन्यवाद। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, गौर भक्त वृंद की जय, जय गौर प्रेमानंदे।
बहुत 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 धन्यवाद प्रभु जी, इतना अच्छे तरीके से आपने ये जो ऐश्वर्य हमको समझाया और कैसे वो जो दो चीजें स्टार्टिंग में बताया, Krishna is basis of all being and best of all being, वो वो भी बहुत एक अच्छे तरीके से समझाया कि कैसे हमको ऐश्वर्य को समझना चाहिए और भगवान के व्यक्तिगत ऐश्वर्य और पोस्ट वाले ऐश्वर्य वो भी बहुत अच्छे से बताया। सारे ऐश्वर्यों का एक ही कारण है कि कैसे भगवान आदान प्रदान, जो प्रेम का आदान प्रदान है वो कर सकते हैं भक्तों के साथ। तो निश्चित रूप से हमारा ये सीरीज का भी नाम चल रहा है मधुरम कृष्णा, तो आपका जो इतना अच्छा ऐश्वर्य का एक्सप्लेनेशन था वो बिल्कुल मधुरम कृष्ण के साथ मधुरम मैच कर रहा था और आप में भी हमको वो ऐश्वर्य दिखा भगवान का कैसे झलक मात्र है और निश्चित रूप से आप उस ऐश्वर्य से भगवान के पास जा रहे हो, वो जो सागर है दिखने को मिल रहा है और प्रेरणा मिल रही है। हम फ्यूचर में और भी बहुत कुछ सुनना चाहेंगे प्रभु जी आपसे। आइए हम लोग his grace Chaitanya Charan Prabhu ji का धन्यवाद देते हैं जोर से तीन बार हरि बोल बोल के, हरि बोल हरि बोल हरि बोल। बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी। हरे कृष्ण।
धन्यवाद। हरे कृष्णा।